Hello students, myself Manoj Sharma, team botany CLC Sikar. Biochem test series unique concept अपना CLC का। बहुत अच्छे से आपने सारे टेस्ट दिए, सारे टेस्ट सारे क्वेश्चंस जो हैं एनसीईआरटी बेस्ड थे बेटा। बहुत अच्छे से आज का पेपर भी आपने दिया होगा। लास्ट आज का आपके क्या है पेपर है, इसी के साथ Bio-Chem आपका क्या हो जाएगा, फिनिश हो जाएगा। फिर आपके क्या है, जो भी आपकी CLC जो है, एक अगला यूनिक कॉन्सेप्ट जिसके माध्यम से आप फिजिक्स जो है उसको फाइनल टच दे पाएंगे, NEET के लिए उसको रिवाइज कर पाएंगे, जिसको अपन कहते हैं फिजिक्स इको, जिसके माध्यम से अपन कंप्लीट फिजिक्स को टॉपिक वाइज, चैप्टर वाइज, एक एक छोटे छोटे कॉन्सेप्ट पे अपन डिस्कस करते हुए सारे जो भी क्वेश्चंस हैं पूरे टॉपिक को कवर करते हुए आपके क्या है पेपर्स क्या किए गए बेटा, फ्रेम किए गए। तो मेरे हिसाब से आपके उसको कंप्लीटली फॉलो करना चाहिए। आपका कोई भी साथी कहीं भी किसी भी वजह से प्रिपरेशन में डिस्टर्ब हुआ है तो उसको आप फिजिक्स इको ज्वाइन कराएं। इसके बाद कंप्लीट जो भी आपके क्या है बॉटनी, जूलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स, उसके चलेंगे बेटा आपके क्या है डीसीएम। डीसीएम टेस्ट सीरीज जो है उसके माध्यम से अपन कंप्लीट सिलेबस को यूनिट वाइज और मेजर के थ्रू अपन क्या करेंगे बेटा, रिवाइज करेंगे। तो I hope Bio-Chem आपका बहुत अच्छा रहा। आज आपके लास्ट टेस्ट 25वां टेस्ट बॉटनी में अपन या बायोलॉजी में जो पार्ट अपन डिस्कस करने जा रहे हैं वो आपके ट्वेल्थ की जो बुक है उसका लास्ट पोर्शन, इकोलॉजी जो है उसका last portion, biodiversity and its conservation and environmental issue, इसको अपन क्या करेंगे बेटा, डिस्कस करेंगे। बहुत अच्छा पेपर था, एनसीईआरटी बेस्ड पेपर था, सारे के सारे कॉन्सेप्ट जो हैं वो आपके रिवाइज करवाए गए। I think आपको कोई प्रॉब्लम ज्यादा होगी नहीं, फिर भी कोई छोटी मोटी दिक्कतें, छोटी मोटी प्रॉब्लम्स बेटा आपके रही हैं, उसको अपन इस सेशन के थ्रू अपन क्या करेंगे, कंप्लीट करेंगे। चलो बच्चों बढ़ते हैं अपन फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए आप, फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो है ozone hole over Antarctica develops each year between. Antarctica पर प्रतिवर्ष ओजोन छिद्र के मध्य विकसित होता है। तो एक कब देखा जाता है बेटा, एक तो लेट अगस्त में जनरली आपके कब देखा जाता है, लेट अगस्त में, एंड आपके अर्ली आपके कब देखा जाता है, अक्टूबर में। ठीक है, तो लेट अगस्त और अर्ली अक्टूबर, जो क्लियरली आपके आंसर है आपके क्या, फोर्थ। तो आंसर बेटा इसका चला जाएगा कौन सा, फोर्थ, है ना बच्चों। एनसीईआरटी से सीधा आपके क्या है क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट जो है बेटा वो आपके क्या है, मैच the column का, वो भी एनवायरमेंटल इश्यू से है। एयर पॉल्यूशन, इस एयर पॉल्यूशन से बेटा रिलेटेड कौन होगा, सीपीसीबी। कौन, CPCB, central pollution control board. तो it means first जो है उसका बेटा आपके क्या हो गया, डी। स्नो ब्लाइंडनेस, आप क्या कहते हो, अगर यूवी रेज आपके अर्थ पे आती है तो एक कॉर्निया को बेटा आपके क्या करती है, डैमेज करती है, तो इससे आपके क्या होता है, स्नो ब्लाइंडनेस। तो ये आपके किससे हो जाएगा, यूवीबी से, तो इसका आपके क्या आ जाएगा, सी। फिर है ओजोन। ओजोन जो है इसके डायामीटर को बेटा अपन मेजर करते हैं किसमें, डॉब्सन यूनिट में। काय में, डॉब्सन यूनिट यानी कि डीयू में। तो इसका आपके आ जाएगा क्या, ए।
और आपके इंटीग्रेटेड वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट जो है वो आप किसके माध्यम से करते हो बेटा? फॉर्म के माध्यम से, फ्रेंड्स ऑफ अकार्टा मार्स, इससे आपके क्या है ये रिलेटेड है। तो इसका आपके क्या हो जाएगा बच्चों? बी। तो डी सी ए और बी, तो ऐसा कहां आ रहा है देखो आप, डी सी ए और बी, तो यहां भी आंसर बेटा आपके कौन सा जाएगा? फोर्थ। तो यहां करेक्ट आंसर जो है बेटा आपके हो जाएगा कौन सा? फोर्थ। नेक्स्ट अपन बात करें तो नेक्स्ट जो है वो आपके बायोडाइवर्सिटी एंड कंजर्वेशन से है, सीधे स्टेटमेंट है, उनमें आपसे बेटा ये पूछना चाह रहा है कि करेक्ट स्टेटमेंट कौन कौन से हैं। फिर आपके कह रहा है Western Ghats are more diverse than Eastern Ghats with in reference to amphibians, बिल्कुल सही है, यहां एम्फीबियंस की मोर स्पीसीज आपके क्या हैं, प्रेजेंट हैं, तो फर्स्ट स्टेटमेंट बेटा बिल्कुल क्या है, सही है। Their genetic diversity enables a population to adapt to its environment. अनुवांशिक विविधता एक समष्टि को उसके वातावरण में अनुकूलित होने देता है, बिल्कुल सही है। जैसे जैसे एनवायरमेंट में आपके क्या होते हैं, चेंज होते हैं, तो आपके जेनेटिक जो भी आपके क्या है, जेनेटिक चेंजेस के कारण जो भी स्पीसीज होती है वो अपने क्या है, चेंजेबल एनवायरमेंट में बेटा क्या होती है, अडॉप्ट होती है। तो ये भी बेटा आपके क्या है, सही है। Genetic diversity maintain diversity at community level, भाई आपके बेसिस क्या है, जेनेटिक डाइवर्सिटी है, इसी से ही आपके कम्युनिटी डाइवर्सिटी आएगी, इसी, इसी से ही आपके क्या है, इकोसिस्टम डाइवर्सिटी आएगी। तो ये भी बेटा आपके क्या है, सही है। It means first भी सही है, सेकंड भी सही है और थर्ड भी सही है। तो सारे आपके बेटा क्या हो गए, करेक्ट हो गए। तो आंसर आपके जाएगा ऑल आर करेक्ट। आप देख पा रहे हो जैसे आपने बेटा पेपर भी दिया है, हर क्वेश्चन जो है वो आपके एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन आपके क्या है, सेम है। एक सिंगल क्वेश्चन भी आपको एनसीईआरटी से बाहर नहीं दिया गया है। फिर अपन बात करें नेक्स्ट, अपन देखें, देखो addition to addition of phosphates nitrates fertilizers into water leads to, जल में फॉस्फेट नाइट्रेट तथा उर्वरक मिलाने पर बढ़ावा मिलता है। भाई इनको बढ़ाओगे तो आप एल्गल ब्लूम वगैरह आएंगी तो वो डिजॉल्व ऑक्सीजन को आपके क्या करेंगी, कम करेंगी, तो ये आपके क्या हो गया, रॉन्ग। रिड्यूस्ड एल्गल ग्रोथ नहीं, एल्गल ग्रोथ को ये क्या करेंगे, बढ़ाएंगे। रिड्यूस्ड ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया नहीं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ आपके क्या होगी, बढ़ेगी। अगर आपके क्या है फॉस्फेट नाइट्रेट्स फर्टिलाइजर्स आपके आ रहे हैं और ये डिजॉल्व हो रहे हैं तो न्यूट्रिएंट्स एनरिचमेंट होगा बेटा, जिसको आप कहते हो क्या, यूट्रोफिकेशन। पोषकों की अधिकता होगी और पोषकों की अधिकता जो है वो बेटा आपके क्या कहलाती है, सुपोषण। तो आंसर जो है वो बेटा आपके चला जाएगा कौन सा, फोर्थ। तो मेरे बेटू हर क्वेश्चन जो है वो अपन कहां से लिया है, एनसीईआरटी से। नेक्स्ट जो है देखो आपसे बीओडी के बारे में बेटा पूछा गया है, BOD value will be higher in. सबसे पहले आप समझो बेटा बीओडी होता क्या है, क्या कहा है आपने, बीओडी।
बीओडी आपके क्या है? बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। क्या है? Biochemical oxygen demand, oxygen demand, ठीक है। ये आपके क्या होती है बेटा? कोई भी आपके क्या है वाटर सैंपल है, इसमें जो भी आपके क्या है ऑर्गेनिक मटेरियल है, क्या है? ऑर्गेनिक मटेरियल, इस ऑर्गेनिक मटेरियल को डीकंपोज करने के लिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म, और माइक्रो ऑर्गेनिज्म में स्पेशली कौन कौन बेटा? फंजाई प्लस बैक्टीरिया, इसको डीकंपोज करने के लिए जितने अमाउंट में ऑक्सीजन का क्या करते हैं, कंजप्शन करते हैं, या जितनी ऑक्सीजन इनको आपके क्या होती है, रिक्वायर्ड होती है, उसको उस वाटर सैंपल की अपन क्या कहेंगे, बीओडी। अब आप क्या कहते हो, अगर बीओडी आपके क्या है, हाई है, तो it means आपके क्या है, जो भी ऑर्गेनिक मटेरियल जो है वो आपके क्या रहेंगे, हाई। It means आपके पॉल्यूशन क्या रहेगा, हाई, वाटर पॉल्यूशन आपके क्या रहेगा, हाई। तो it means BOD जो है वो वाटर पॉल्यूशन का क्या है, इंडिकेटर है। अगर आपके क्या है वाटर पॉल्यूशन आपके क्या है, हाई है, तो बीओडी क्या होगा, हाई होगा, और वाटर पॉल्यूशन कम है तो बीओडी आपके क्या होगा, कम। It means इस क्वेश्चन में आपको क्या देखना है कि मोस्ट पॉल्यूटेड वाटर आपके कौन सा है, उसमें ही बीओडी बेटा आपके क्या हो जाएगा, हायर। अल्पपोषित हाइपोट्रॉफिक लेक जिसमें आपके अभी प्रदूषक क्या है, कम है। आगे बात करते हैं यूट्रॉफिक लेक। भैया यूट्रॉफिक लेक में आपके क्या है, डिजॉल्व जो कंटेंट है वो आपके ज्यादा है, प्रदूषण जो है वो आपके क्या है, ज्यादा है। फिर नॉन पॉल्यूटेड रिवर, इसमें आपके बीओडी नॉर्मल होगा क्योंकि माइक्रो ऑर्गेनिज्म है ही नहीं। Bottle packed water pure water होता है, तो यहां आपके क्या है, ना ही तो हाइपोट्रॉफिक लेक होना है, ना ही आपके नॉन पॉल्यूटेड रिवर वाटर होना है, ना ही बोटल्ड पैक्ड वाटर होना है। तो यहां आपके क्या आ जाएगा, यूट्रॉफिक लेक। क्या आएगा बेटा यहां, यूट्रॉफिक लेक। क्यों, अल्पपोषित जो लेक है उसमें आपके क्या है, कम है अमाउंट, इसमें आपके ना के बराबर है, इसमें आपके पॉल्यूशन ना के बराबर है। तो मोस्ट पॉल्यूटेड वाटर जो है वो आपके किसमें होगा, यूट्रॉफिक लेक में। मोस्ट आपके क्या है ये, पॉल्यूटेड वाटर, और मोस्ट पॉल्यूटेड वाटर बेटा है तो इसकी बीओडी जो है वो आपके क्या होगी, हाई होगी। बीओडी आपके क्या रहेगी बेटा, हाई। ठीक है, तो आंसर आपके चला जाएगा क्या, सेकंड, यानी कि सुपोषित झील में। फिर देखो एनसीईआरटी का एज it आपके क्या है, फिगर है, इसको अपन करने की क्या करते हैं, कोशिश करते हैं। देखो इसको अपन करेंगे, सबसे पहले आप क्या कहोगे, सबसे पहले अगर अपन बात करें तो ए जो है वो मैक्सिमम कंटेंट है, ए जो है वो बेटा आपके किसका हो जाएगा, फिश का। ए जो है इसमें आपके क्या आ जाएगी, फिश। बी जो है उसमें बेटा आपके क्या हो जाएगा, मैमल।
क्या हो जाएगा बेटा? मैमल। सी जो है इसमें आपके क्या आ जाएगा? रेप्टाइल। एनसीईआरटी का आपके क्या है? एजिट फिगर है। और डी जो है वो आपके क्या हो जाएगा बेटा? एम्फीबियंस। क्या हो जाएगा? एम्फीबियन। तो ऐसा ऑप्शन आपके कौन सा है? फर्स्ट आपके क्या है? फिशेज, सेकंड मैमल्स, थर्ड आपके रेप्टाइल्स और फिर आपके क्या आ जाएगा? एम्फीबियंस। तो राइट आंसर जो है वो बेटा आपके हो जाएगा कौन सा? थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन चलें तो आप क्या कह दोगे? नेक्स्ट जो है मैच द फॉलोइंग, आपको क्या करना है, इसको सुमेलित करना है। तो देखिए आप, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर जो है वो आपके पार्टिकुलेट मैटर को क्या करता है, अलग करता है बेटा, तो आपके क्या हो जाएगा? सेकंड। स्क्रबर जो है वो SO2 pollution को दूर करता है, तो it means बेटा जी यहां आपके क्या हो जाएगा? थर्ड। कैटालाइटिक कन्वर्टर जो है अनबर्न हाइड्रोकार्बन्स का ऑक्सीडेशन करके इसको आपके CO2 और H2O में क्या करता है बेटा? कन्वर्ट करता है, तो इसका आपके क्या हो जाएगा? फर्स्ट। तो सेकंड, थर्ड और फर्स्ट ऐसा किसमें आ रहा है? थर्ड आंसर में। तो आंसर बेटा यहां आपके चला जाएगा क्या? थर्ड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो स्टेटमेंट आपको वापस दे रखे हैं, किससे रिलेटेड है? Biodiversity and its conservation. More than 70 of all species recorded are animals, बिल्कुल सही है। जितनी भी आपके क्या है स्पीसीज रिकॉर्डेड हैं उनमें मोर देन 70% जो हैं वो आपके क्या हैं? एनिमल है, बिल्कुल सही है। The diversity of plants and animals is uniform throughout the world. आपके पादपों एवं जंतुओं की विश्व स्तर पर विविधता आपके क्या है? सेम है। नहीं, आपको यही दिखा रखा है कि इक्वेटर के नजदीक आपके कौन है? कोलंबिया, जहां बर्ड्स, बर्ड्स की आपके 1400 क्या है स्पीसीज हैं, जबकि ग्रीनलैंड आपके कहां है? पोल के पास में, जहां केवल और केवल 56 स्पीसीज बर्ड्स की क्या है? प्रेजेंट है। It means जैसे जैसे लैटिट्यूड आपके क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है, तो टेम्परेचर आपके क्या होता जाता है, डिक्रीज होता जाता है, प्लस आप क्या कहोगे बायोडाइवर्सिटी भी बेटा आपके क्या होती है, डिक्रीज होती है। तो ये आपके क्या हो गया, wrong. Speciation is a generally function of time, बिल्कुल सही है। स्पीशिएशन जो है वो आपके क्या है, फंक्शन है किसका, टाइम का। In the equation log S is equals to log C Z log A, generally the value of Z lies in the range of 0.1 to 0.2। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है बेटा। भाई आपके क्या है, हेम्बोल्ट का अपन स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप देखें तो log S is equals to log C plus Z log A होता है। फिर आप यहां कहते हो क्या, Z आपके रिग्रेशन कोएफिशिएंट है जिसकी वैल्यू जनरली 0.1 से कितनी होती है, 0.2, और जैसे जैसे ही आपके क्या है एरिया बढ़ेगा तो बायोडाइवर्सिटी बढ़ेगी और वो लाइन थी वो आपके क्या होती जाएगी, मच स्टीपर। क्या होती जाएगी बेटा, मच स्टीपर। तो ये भी आपके क्या है, सही है। तो ए, सी और डी आपके क्या है, सही है। तो रॉन्ग जो है वो आपके कौन सा हो गया, बी।
अब ये क्या पूछ रहा है, how many of the above statements are incorrect. तो कितना बी स्टेटमेंट आपके क्या है, रॉन्ग है, तो यहां आपके आंसर चला जाएगा वन, यानी कि यहां गलत कथन जो है वो आपके कितना है बेटा, एक। हर क्वेश्चन हर एनसीईआरटी की लाइन से फेम है बेटा, एक सिंगल क्वेश्चन पे आप ये नहीं कह सकते कि सर ये एनसीईआरटी को टच नहीं कर रहा है। नेक्स्ट अपन देखें तो आपके क्या है, एनवायरमेंटल इश्यू का क्वेश्चन है। आप क्या कहोगे, एक फाइन पाउडर, एक फाइन पाउडर आपके क्या है, सीधी एनसीईआरटी की लाइन है, क्या है, पॉलीब्लेंड। क्या है बेटा, पॉलीब्लेंड। इस पॉलीब्लेंड को आप मिक्स करते हो किसके साथ, बिटुमेन के साथ। इसको आप क्या कर दोगे, मिक्स बिटुमेन के साथ, और बिटुमेन के साथ मिक्स करते हो तो वाटर रिपेलिंग कैपेसिटी जो है या रोड की लाइफ लाइफ जो है वो थ्री फैक्टर से आपके क्या हो जाती है, इंक्रीज। तो यहां क्या जाएगा, पॉलीब्लेंड, फिर आपके क्या जाएगा, बिटुमेन, और फिर आपके सी जो है वो आपके क्या है, थ्री। तो आंसर बेटा चला जाएगा कितना, दो। पुनश्चक्रित रूपांतरित प्लास्टिक का महीन महीन पाउडर क्या है, पॉलीब्लेंड है, जिसको बिटुमेन के साथ आप क्या करते हो, उपयोग में लेते हो, और इसका सड़क निर्माण में उपयोग करने से सड़कों का जीवन काल तीन गुना आपके क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। तो बिटू आंसर चला जाएगा आपके कौन सा, सेकंड। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपके क्या हो जाएगा, देखो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है according to the Central Pollution Control Board CPCB, which particulate size in diameter in micrometers of the air pollutants is responsible for greatest harm to human health? ये कह रहा है according to Central Pollution Control Board यानी कि CPCB, which particulate size in diameter in किसमें देखना है आपको, माइक्रोमीटर्स में, of the air pollutants is responsible for greatest harm to human health. तो ये सीधा सा है, अगर 2.5 या इससे कम माइक्रोमीटर के आपके क्या हैं, पार्टिकल हैं, कितना, 2.5 या इससे कम माइक्रोमीटर के आपके क्या हैं, पार्टिकल है, तो ये मोस्ट हार्मफुल रहते हैं। क्यों? क्योंकि लॉन्ग टाइम तक इनका एक्सपोजर आपके क्या रहता है बेटा, इफेक्ट रहता है, जो कि लॉन्ग टाइम तक अपने रेस्पिरेटरी सिस्टम को क्या करते हैं, इफेक्ट करते हैं। तो सीपीसीबी ने आपके कहा था, सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने कहा था कि अगर पार्टिकल का साइज 2.5 माइक्रोमीटर या इससे कम है तो फिर ये आपके क्या है, लॉन्ग टाइम तक अपन को क्या करते हैं बेटा, ये हार्म करते हैं। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपके नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपको क्या दे रखा है, वही एनवायरमेंटल इशू से अच्छा question, which one of the following is most widely used to remove our 99% particulates material present in exhaust from a thermal power. आपके क्या कह रहा है, थर्मल पावर से निकलने वाले कणिकीय पदार्थों में से 99% से अधिक पदार्थों को हटाने के लिए निम्न में से सर्वाधिक उपयोग में क्या लाया जाता है। तो यहां सर्वाधिक उपयोग जो है बेटा एनसीईआरटी की सीधी लाइन है, क्या करते हैं अपन, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर, जिसको हिंदी में अपन बोलते हैं क्या, वैद्युत अवक्षेपेत्र। तो आंसर आपके बेटा जी जाएगा कौन सा, वन। बोलो सही है कि गलत है? बढ़ते हैं अपन अगले अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट जो है ट्वेल्व क्वेश्चन जो है इसमें आपको क्या कह रहा है बेटा ये, which one of the following is not observed in biodiversity hotspot. निम्न में से कौन सा एक जैव विविधता तप्त बिंदु में नहीं देखा जा सकता है? तो क्वेश्चन आपके किसका है? हॉटस्पॉट का। ये आपसे बात कर रहा है कि हॉटस्पॉट में आपके क्या नहीं देखा जाता। तो आप कहोगे एंडेमिज्म बिल्कुल होता है, स्थानिकता बिल्कुल पाई जाती है बेटा जी, एसिलरेट स्पीसीज लॉस बिल्कुल सही है, ये प्रोटेक्टेड एरिया होते हैं, इनकी सुरक्षा करना आपके बहुत जरूरी है क्योंकि यहाँ स्पीसीज डेंसिटी बहुत ज्यादा होती है, तो यहाँ स्पीसीज डेंसिटी ज्यादा होती है तो जातियों का विलुप्तीकरण यहाँ आपके क्या होता है, बहुत तेजी से होता है, बिल्कुल सही है। लेसर इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन, अल्प अंतरजातीय प्रतिस्पर्धा, नहीं बेटा, अगर जातियां ज्यादा हैं तो इनके मध्य कंपटीशन भी क्या होगा, ज्यादा होगा, तो यहां हाई इंटर स्पेसिफिक क्या मिलेंगे, कॉम्पिटिशन्स, तो ये आपके क्या हो गया, रॉन्ग। स्पीसीज आपके क्या होती है, रिचनेस होती है, जातीय क्या होती है, समृद्धि होती है, ये भी बिल्कुल क्या है, सही है। तो फर्स्ट सेकंड और फोर्थ तो सही है, तो रॉन्ग जो है वो बेटा आपके कौन सा हो गया, थर्ड। तो थर्ड आपके क्या चला जाएगा, आंसर, ये आपके क्या हो जाएगा, आंसर। तो आंसर आपके आ जाएगा कौन सा, थर्ड। हाँ बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं, मैच द फॉलोइंग, यानी कि आपके कॉलम को क्या करना है, वापस मैच करना है। तो मैच द कॉलम में आप क्या कहोगे, देखो मैच द कॉलम में अपन बात करें तो मिथाइल आइसोसाइनेट, इससे आपके क्या हुआ था, भोपाल गैस कांड हुआ था, तो ये आपके क्या है, इंसेक्टिसाइड। तो फर्स्ट का बेटा आपके क्या आएगा, सी। सीएफसी जो है वो आपके क्या होते हैं, रेफ्रिजरेंट्स, तो आपके क्या है, इसका क्या आ जाएगा, बी, ठीक है। अमोनिया जो है वो आपके क्या है, फर्टिलाइजर, तो इसका आपके क्या आ जाएगा, डी। इसके अलावा लेड जो है वो आपके ऑटोमोबाइल्स को हार्म करता है, आपको पता ही है। ऑटोमोबाइल्स में आपके कैटालाइटिक कन्वर्टर होता है जिसमें आपके क्या है, कॉस्टली मेटल्स, कौन कौन सी, पैलेडियम, इसके अलावा क्या है, प्लेटिनम और रोडियम लगी होती है, जिनको लेड आपके क्या करता है, खराब करता है। तो लेड से रिलेटेड आपके ऑटोमोबाइल हो जाएंगे, तो आपके क्या आ जाएगा, सी, बी, डी और ए। तो आंसर आपके हो जाएगा क्या, फर्स्ट। मिथाइल आइसोसाइनेट आपके कीटनाशी है, सीएफसी शीतलक है, अमोनिया उर्वरक है और सीसा आपके क्या है, स्वचालित वाहन में आ जाएगा। तो आंसर जो है वो बेटा आपकी हो जाएगा यहाँ फर्स्ट। नेक्स्ट अपन बात करें बेटा तो आपको क्या दे रखा है, देखो India has only 2.4% of world's land area but it contribute the part of global diversity. Bharat में विश्व का 2.4% स्थल है, परंतु यह है विश्व जैव विविधता का कितना प्रतिशत रखता है, तो आपकी क्या है, अपने यहां 2.4% एरिया होते हुए भी बायोडाइवर्सिटी बेटा आपके कितनी है, 8%। इसीलिए अपन को 12 मेगा डाइवर्सिटी रीजन, 12 महाजैव विविधता वाले देशों में क्या किया गया है, सम्मिलित किया गया है। तो आंसर बेटा आपके आएगा 8%। क्या आ जाएगा, 8%।
फिर है 15 क्वेश्चन है आपके, which act has passed by Indian government to protect and improve the quality of environment? तो एनवायरमेंट आपके कब दिया गया था? एनवायरमेंट एक्ट 1986, पर्यावरण अधिनियम 1986 यानी कि 1986। तो आंसर आपके आ जाएगा बेटा कौन सा? 3। नेक्स्ट अपन बात करें तो आपको क्या दे रखा है देखो, which device play important role to remove sulphur dioxide from polluted air? प्रदूषित वायु से सल्फर डाइऑक्साइड के निष्कासन के लिए कौन सा उपकरण महत्वपूर्ण है? तो कौन सा इस आपके महत्वपूर्ण होता है? स्क्रबर, यानी कि आपके कौन? मार्जक। तो आंसर आ जाएगा आपके कौन सा बेटा? सेकंड। नेक्स्ट जो है इंटीग्रेटेड वाटर वेस्ट ट्रीटमेंट से रिलेटेड आपके पूछ रहा है कि फॉर्म आपके क्या होता है, तो फॉर्म आपके क्या है? फ्रेंड्स ऑफ अरकाटा मार्श। क्या जाएगा? Friends of Arcata Marsh. Next अगर अपन बात करें तो आप क्या कहोगे? Montreal protocol Canada 1987 is related to to control the emission of green house gases, नहीं बेटा, to control the emission of ozone depleting substance. Ozone जो है इसके डिप्लीशन को कंट्रोल करने के लिए था कौन? Montreal protocol. तो आपके क्या जाएगा? सेकंड, ओजोन क्षरण कारक पदार्थों के निष्कासन के नियंत्रण से आपके क्या था? संबंधित था बेटा, क्या जाएगा? सेकंड। आप देख पा रहे हो हर क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन से आपके क्या है फ्रेम है और एकदम NEET ओरिएंटेड बेटा आपके क्या है पेपर है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो सल्फर जो आपके क्या है, अगर अपन बात करें रिसेंट आपके क्या है एसिडिक रेनफॉल जो है ये आपके सल्फर से क्या है रिलेटेड है, जो अपनी प्री हिस्टोरिकल आपके बिल्डिंग्स होती है उनको डैमेज करता है, जो आपके व्हाइट स्टोन जो होता है उसमें येलोनेस लाता है जिसको अपन कहते हैं स्टोन लेप्रोसी। और ये स्टोन लेप्रोसी आपके किसके कारण होती है? एसिडिक रेनफॉल के कारण। और एसिडिक रेनफॉल मेनली आपके होते हैं सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड से। कई बार NEET में आपके पूछा गया है। Recent report, reports of acidic rains in some industrial cities are due to the effect of atmosphere pollution by. भाई आपके क्या कह रहा है ये? ताजा रिपोर्टों के आधार पर औद्योगिक शहरों में अम्लीय वर्षा का कारण वातावरणीय प्रदूषण है जो होता है। यानी कि आपके पूछ रहा है एसिडिक रेन्स जो हैं वो आपके किसके कारण होती है? तो नाइट्रोजन एंड सल्फर के आपके काय से? ऑक्साइड से। ये आपके करते हैं क्या? एसिडिक रेनफॉल, जो कि सीधा दे रखा है excessive release of NO2 and SO2 by burning of fossil fuel. इससे आपके क्या होता है? H2SO4 plus HNO3 का क्या होता है? फॉर्मेशन होता है कहां? एटमॉस्फेयर में। और ये वेट या आपके ड्राई डिपोजिशन के रूप में वापस कहां आते हैं? अर्थ पे आते हैं। और ये जैसे ही व्हाइट स्टोन के कांटेक्ट में आते हैं उसमें येलोनेस लाते हैं बेटा, उसको अपन कहते हैं क्या? Stone leprosy. आपको पता हो तो अपने ताजमहल जो है उसमें धीरे धीरे आपके क्या है येलोनेस आने लग गई थी। क्यों? इसके आसपास आपके क्या हुआ करता था? मथुरा रिफाइनरीज, जो कि आपके क्या है इमिट करता था नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड, जिससे आपके एसिडिक रेनफॉल होती थी, जिससे आपके क्या है ताजमहल जो है उसके कलर में येलोनेस आने लग गई थी।
इसीलिए तुरंत प्रभाव से आपके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मथुरा रिफाइनरीज को आपके क्या किया है, शिफ्ट किया है। तो एसिडिक रेनफॉल आपके बेटा क्या है, NEET की दृष्टि से आपके क्या है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो क्या होता है, the term biomagnification refers to the जैव आवर्धन शब्द संबंधित है। देखो आप क्या कर रहे हो, जैसे एक्स वाई जेड और ये आपके क्या है बेटा ए। यहां आपके क्या है, कोई भी नॉन बायोडिग्रेडेबल आपके क्या है, कोई भी सबस्टांस था उसका कंसंट्रेशन 0.01 ppm था। क्या था, 0.01। ये यहां मान लो कितना हो गया 0.1, ये यहां आपके कितना हो गया 0.1 और यहां आपके कितना हो गया 1 ppm। तो ये जो भी आपके क्या है टॉक्सिक या नॉन डिग्रेडेबल आपके क्या है सबस्टांस है, इसकी आपके कंसंट्रेशन का हर ट्रॉफिक लेवल पे आपके क्या होना बेटा, इंक्रीज होना। ईच ट्रॉफिक लेवल पे आपके टॉक्सिक या बायो नॉन डिग्रेडेबल सबस्टांस की कंसंट्रेशन में क्या होना, इंक्रीज होना आपके क्या होता है बेटा, बायो मैग्निफिकेशन। इसको आप क्या कहते हो, जैव आवर्धन। ओके बेटा, नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो आप क्या कहोगे, which catalyst is used in catalytic converter to reduce emission of poisonous gases from automobiles। तो यहां अपन यूज करते हैं किसका, रोहोडियम का, इसके अलावा प्लेटिनम का, इसके अलावा आप किसका यूज करते हो, पैलेडियम का। ठीक है, इसमें जो भी दे रखा है वो बेटा आप क्या कर दोगे, टिक कर दोगे। कैल्शियम नहीं है, सोडियम नहीं है, मैग्नीशियम नहीं है, तो आपके क्या चला जाएगा आंसर, प्लेटिनम। उसके बाद बेटा अपन बात करें तो देखो आपके क्या कह रहे हो, concentration of green house gases is increasing due to, भाई आपके क्या है, हरित गृह गैसों की सांद्रता किसके कारण बढ़ रही है, तो डिफॉरेस्टेशन आपके बढ़ा देगा किसको, CO2 को। फिर आप कहोगे इंक्रीज यूज ऑफ रेफ्रिजरेटर किसको बढ़ा देगा, सीएफसी को। फिर आप कहोगे increase combustion of coal and आपके क्या है पेट्रोलियम, तो इससे आपके क्या है कि सल्फर और नाइट्रोजन के क्या निकलते हैं पॉल्यूटेंट्स, प्लस आपके क्या निकलती है CO2। तो ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। तो आपके क्या हो जाएगा बेटा, मोर देन वन आर क्या है करेक्ट, क्या आ जाएंगे, more than one are correct, more than one are आपके क्या हो जाएंगे करेक्ट। तो आंसर आपके हो जाएगा कौन सा बेटा, फोर्थ। नेक्स्ट अगर आप आपके चलें तो आप हम देखें, देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, which of the following is correct, निम्नलिखित में से कौन सा सही है। There of the hot spot Western Ghat and Sri Lanka, Indo Burma and Himalaya cover our country's exceptionally high biodiversity region. ये अपने थ्री हॉट स्पॉट रीजन दे रखे हैं जहां बायोडाइवर्सिटी जो है वो बेटा आपकी क्या होती है, हाई होती है, बिल्कुल सही है।
Which with the increment in latitude biodiversity decreasing. अक्षांश में बढ़ोतरी के साथ साथ जैव विविधता में क्या होती है, कमी होती है, बिल्कुल सही है। कोलंबिया जो कि जीरो डिग्री पे था वहां आपके क्या है, बर्ड्स की स्पीसीज बहुत ज्यादा थी, जबकि आपके इकहत्तर डिग्री नॉर्थ पे ग्रीनलैंड है, तो जैसे ही आपने अक्षांश बढ़ाए, लैटिट्यूड बढ़ाए, तो वहां केवल स्पीसीज आपके कितनी रह गई बेटा, 56। Ex situ conservation. In this approach, there attend the animals and plants taken out from their natural habitat and placed in specific setting. बिल्कुल सही है। आपके एक्स सिटू कंजर्वेशन का मतलब ही क्या होता है, नेचुरल हैबिटेट से अपन किसी भी ऑर्गेनिज्म को बाहर निकालें और एक स्पेसिफिक सेटिंग में जहां मोस्ट एडेप्टेड कंडीशन होती है वहां आपके ऑर्गेनिज्म को क्या किया जाता है, कंजर्व किया जाता है। इसे अपन कहते हैं एक्स सिटू कंजर्वेशन। तो फर्स्ट भी ठीक है, सेकंड भी ठीक है और आपके थर्ड भी ठीक है, तो तीनों आपके क्या हैं, करेक्ट है। तो आप कह दोगे A B C are correct, A B तथा सी आपके क्या हैं, सही हैं। आंसर हो जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट जो है फिर आपकी बात करें एक अच्छा सा question, read the following statement and select right option. Tropics have more species than temperate और पोलर एरियाज। उष्ण कटिबंध शीतोष्ण तथा ध्रुवीय क्षेत्रों की तुलना में अधिक जातियां रखते हैं। बिल्कुल सही बात है बेटा, यहाँ जातियों की संख्या आपके क्या होती है, अधिक होती है। Colombia located near the equator has nearly 1400 species, 1400 species of birds. तो कोलंबिया की 1400 स्पीसीज हैं आपके काय की, बर्ड्स की, क्यों ये इक्वेटर के पास में आपके क्या हैं, लोकेट हैं। फिर आप कह रहे हो Amazon rain forest of South America have largest biodiversity of planet. दक्षिण अमेरिका के अमेजन वर्षावन ग्रह की सर्वाधिक जैव विविधता युक्त है, तो ये भी आपके क्या है बेटा, सही है। तो तीनों स्टेटमेंट आपके क्या है, सही है। तो आपके क्या हो जाएगा, ऑल आर करेक्ट, सभी आपके क्या है, सही है। तो आंसर आ जाएगा आपके क्या, चार। नेक्स्ट जो है वही एनसीईआरटी का क्वेश्चन बेटा सीधा, according to the one constitution how many oxygen release by the Amazon rain forest by photosynthesis. ये आपसे पूछ रहा है अमेजन वर्षावन जो कि उष्ण कटिबंधीय आपके काय में है, क्षेत्रों में लोकेट है, तो ये फोटोसिंथेसिस के द्वारा कितने परसेंट ऑक्सीजन आपके क्या करते हैं, रिलीज करते हैं। तो ये 20% ऑक्सीजन आपके क्या करते हैं, रिलीज करते हैं। इसीलिए इनको कहा जाता है बेटा लंग्स ऑफ अर्थ। क्या बोलते हो इनको आप, लंग्स ऑफ अर्थ। ओके बेटा, नेक्स्ट अपन बात करें तो नेक्स्ट आपकी हो जाएगा क्या, extinction of passenger pigeon and Steller sea cow occurs due to. Passenger कबूतर व स्टीलर की समुद्री गाय की विलुप्ति का कारण है। सीधा एनसीईआरटी में देख रखा है कि दोनों प्रजातियां जो हैं वो ओवर एक्सप्लोइटेशन यानी कि अति दोहन के कारण बेटा आपके क्या हुई थी, लुप्त हुई थी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 27 जो है वो उसमें आपको दे रखा है, देखो बेटा, स्टेबल कम्युनिटी एक स्थायी समुदाय है जो आपके क्या है, लेसर स्पीसीज नहीं, not show much variation in productivity from year to year, बिल्कुल सही है, ईयर टू ईयर प्रोडक्टिविटी में बहुत ज्यादा यहां वेरिएशंस नहीं होते हैं। हैज शॉर्टर फूड चेन्स नहीं, आपके स्टेबल कम्युनिटी में आपके लॉन्ग क्या होती हैं, फूड चेन होती हैं। हैज लेस रेजिस्टेंस, कम प्रतिरोधकता युक्त होता है, ये भी आपके रॉन्ग है। हाई आपकी क्या होती है, रेजिस्टेंस होती है। तो यहाँ राइट आंसर जो है वो बेटा आपके क्या है, सेकंड। प्रतिवर्ष उत्पादकता में बहुत अधिक परिवर्तन प्रदर्शित नहीं करता है, not show much variation in productivity from year to year. तो आंसर आपके आ जाएगा बेटा क्या, दो। नेक्स्ट आपके है एल नीनो इफेक्ट। देखो एल नीनो इफेक्ट आपके क्या है, ग्रीन हाउस से रिलेटेड है और आपके क्लाइमेट में आपके कोई भी चेंज होता है, कोई भी क्लाइमेटिक चेंज होता है तो उसको अपन कहते हैं आपके एल नीनो इफेक्ट। तो temperate rise leads to add climatic changes. तो आपके टेम्परेचर के राइज होने से आपके क्लाइमेटिक क्या होते हैं, चेंज होते हैं, उनको अपन कहते हैं क्या, एल नीनो इफेक्ट। ठीक है, फिर आप कहोगे क्या नेक्स्ट है, which of the following statement for biosphere reserve is incorrect. कौन सा इनकरेक्ट है? They are meant for preserving genetic diversity in representative ecosystem. ये प्रदर्शित परितंत्र में अनुवांशिक विविधता के संरक्षण हेतु महत्वपूर्ण है, बिल्कुल सही है। इन सिटू कंजर्वेशन होता है इसमें। They are also notified at national park, बिल्कुल सही है। Transitional zone is legally protected area without utilising their resources. ना भाई, ये आपके क्या है, बायोस्फीयर आपके क्या है, रिजर्व है। यहां आपके होता है ये कोर जोन, दूसरा है आपके क्या, बफर जोन, और सबसे बाहर जो होता है वो आपके होता है क्या, ट्रांजिशन जोन। क्या होता है, ट्रांजिशन जोन। यहां लिमिटेड आपके ह्यूमन एक्टिविटीज जो हैं वो आपके क्या होती हैं, अलाउ होती हैं, और यहां जो भी आपके नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनके बेनिफिट्स आप ले सकते हो। तो ये स्टेटमेंट आपके क्या हो गया, wrong. Protected areas for with multipurpose activities in peripheral zone, बिल्कुल सही है। सुरक्षित क्षेत्र परिधीय क्षेत्रों में बहुउद्देशीय गतिविधियां हेतु है। यहां ही आपके पेरिफेरल जोन है, इसमें आप रिसर्च कर सकते हो, स्टडी कर सकते हो और जो भी इकोसिस्टम बेनिफिट्स हैं वो आप ले सकते हो। तो ये भी आपके क्या है बेटा, सही है। तो रॉन्ग जो है वो आपके कौन सा हो गया, थर्ड। तो आंसर जो है इसका आपके क्या चला जाएगा बेटा, थर्ड। नेक्स्ट आपके क्या है, सीधा सा आपके क्वेश्चन है, Exploration of molecular, genetic and species level diversity for products of economic importance is called. ये आपको पता होना चाहिए बेटा क्या है, आर्थिक महत्व के उत्पादों के लिए आणविक, अनुवांशिक तथा जातीय स्तर की विविधता का अन्वेषण कहलाता है। तो ये सीधा सा है आपके क्या कहलाएगा, बायोप्रोस्पेक्टिंग, यानी कि जैव अन्वेषण। क्या कहलाएगा बेटा, जैव अन्वेषण। फिर आप कहोगे देखो वही बीओडी का क्वेश्चन है कि आपके क्या है बीओडी में, आपके मैंने आपको पहले भी बताया है कि biochemical oxygen demand BOD in a river water. फिर समझ लो कि आपके कोई भी वन लीटर का आपके क्या है सैंपल है, इसमें से जो भी ऑर्गेनिक मटेरियल है उसको डीकंपोज करने के लिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म जितने अमाउंट में O2 का क्या करते हैं, कंजप्शन करते हैं, या जितने अमाउंट में इनको ऑक्सीजन की क्या होती है, डिमांड होती है, उसको अपन कहते हैं बीओडी। अब देखो बेटा समझो, अगर किसी भी आपके क्या है, कोई भी वाटर बॉडी है, वहां ऑर्गेनिक मटेरियल आपके क्या है, कम है, तो वहां डीकंपोजिशन अपघटन की दर भी क्या होगी, कम कम होगी, माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ होगी वो भी कम होगी, तो ऑक्सीजन का कंजप्शन आपके क्या होगा, कम होगा, कंजप्शन कम होगा तो डिमांड भी बेटा आपके क्या होगी, कम होगी। यानी कि आपके क्या है, बीओडी जो है वो अगर आपके क्या है, हाई है, तो आपके क्या है, ज्यादा पॉल्यूटेड है वाटर, और बीओडी कम है तो आपके वाटर जो है वो आपके क्या है, कम पॉल्यूटेड है। तो सीधा high BOD high polluted, low BOD low polluted, ठीक है। तो ये कह रहा है कि आपने क्या है, क्या किया है आपने, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड के बारे में पूछ रहा है। Increase when sewage gets mixed with the river water, सही है, बढ़ती है जब वाहित मल जली, जल में आपके क्या होता है, मिलता है। रिमेन्स अनचेंज्ड नहीं, हैज नो रिलेशन नहीं, गिव्स मेजर साल्मोनेला नहीं। तो आपके आंसर हो जाएगा बेटा यहाँ आपके क्या, फर्स्ट। हाँ बेटा नेक्स्ट है green muffler scheme involves growing green plants along road side to reduce. Green muffler परियोजना को कम करने हेतु सड़क के किनारों पर उग रहे पौधों को क्या करती है, सम्मिलित करती है। तो आपके क्या है, ग्रीन मफलर परियोजना जो है वो मेनली आपके किसके लिए होगी बेटा, नॉइस पॉल्यूशन के लिए, यानी कि ध्वनि प्रदूषण के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में है in coming years skin related disorders will be more common due to. आगामी वर्षों में त्वचा से संबंधित विकार अधिक सामान्य हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि ओजोन का लगातार आपके क्या हो रहा है, डिप्लेशन हो रहा है, और ओजोन का डिप्लेशन होने से यूवी रेज जो हैं वो आपके इंक्लाइन हो रही हैं आपके किस पे, अर्थ पे, ठीक है। और अर्थ पे ये इंक्लाइन होंगी तो डीएनए में आपके क्या होंगे, म्यूटेशंस होंगे, प्लस आपके क्या है, त्वचा से संबंधित कैंसर और त्वचा से संबंधित रोग जो हैं वो बेटा आपके क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे। Which of the following is the most important cause driving animal and plant to extinction? निम्नलिखित में से कौन सा जंतु तथा पादपों की विलुप्तता का अति महत्वपूर्ण आपके क्या है, कारण है? तो आपके विलुप्तता का महत्वपूर्ण कारण जो होता है वो आपके क्या है, हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन, आवासीय क्षति तथा आपके क्या होता है बेटा, विखंडन। नेक्स्ट जो है वो है आपके, देखो नेक्स्ट आपके दे रखा है इको सैनिटेशन एज। इको सैनिटेशन स्वच्छता है भाई, आपके क्या है, मानव के जो भी आपके एक्सक्रीटरी मटेरियल होते हैं उनका एक सस्टेनेबल और आपके मैनेजिंग आपके क्या है डेवलपमेंट, उसको अच्छी तरह से आपके यूज करके अगर अपन कहें ड्राई कंपोस्ट वाटर को कम वेस्ट करके और इसका बायो फर्टिलाइजर की फॉर्म में अपन इसका क्या लेते हैं, यूज, यूज लेते हैं। और इकोसैन जो भी आपके क्या हैं टॉयलेट्स हैं वो आपके फेमस हैं कहाँ, एक तो श्रीलंका में और एक आपके कहाँ, केरला में। तो यहाँ आप क्या कहोगे, क्या कहोगे, sustainable system for managing human excreta, मानव उत्सर्जी पदार्थों के प्रबंधन का सतत आपके क्या है, तंत्र है। तो आंसर बेटा आपके क्या हो जाएगा, फर्स्ट।
फिर है आपके सुपोषण प्राय देखा जाता है, Eutrophication is often seen in on, सुपोषण प्राय देखा जाता है तो ये सीधा दे रखा है किसमें देखा जाता है, फ्रेश वाटर लेक्स में। जैसे जैसे इसमें पॉल्यूशन बढ़ता जाता है वैसे वैसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है, जैसे आपके एल्गी जो है उनकी आपके अमाउंट इसमें आपके क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है। तो आपके क्या है जनरली यूट्रोफिकेशन जो है वो आपके किसमें देखा जाएगा, फ्रेश वाटर लेक्स में। नेक्स्ट अपन बात करें तो फिर है sacred groves are specially useful in, पवित्र उपवन विशेष रूप से किसमें आपके क्या हैं उपयोगी हैं, जनरेटिंग एनवायरमेंटल अवेयरनेस, वातावरणीय जागरूकता बढ़ाने में नहीं, एक्स सीटू कंजर्वेशन, बाह्य स्थानीय संरक्षण नहीं, year round flow of water in rivers, नदी में जल के वार्षिक प्रवाह नहीं, conservation rare and threatened species, दुर्बल व संकटग्रस्त प्रजाति का संरक्षण। भाई पवित्र उपवन जो होते हैं, सैक्रेड ग्रोव्स जो होते हैं, इनसे अपनी क्या है धार्मिक मान्यताएं आपके क्या होती हैं, जुड़ी होती हैं, और इन धार्मिक मान्यताओं के कारण कई जातियों का यहाँ आपके क्या हो जाता है, संरक्षण हो जाता है। जैसे अरावली हिल्स है, जयंतिया है, इसके अलावा जयंतिया हिल्स है, इसके अलावा चंदा और बस्तर है, ये सारे जो भी आपके क्या हैं सैक्रेड ग्रोव्स हैं, जो कि बहुत सारी आपके थ्रेटन्ड और आपके क्या है रेयर स्पीसीज का आपके क्या है कंजर्वेशन यहाँ हो रहा है। और ये कंजर्वेशन जो है वो बेटा कैसा है, इन सीटू कंजर्वेशन, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, in your opinion which is the most effective in situ strategy to conserve the plant diversity of an area. आपके विचार में कौन सा किसी एक क्षेत्र की पादप विविधता के संरक्षण हेतु अत्यधिक प्रभावी स्वस्थानीय संरक्षण की क्या है नीति है। यानी कि अपन को क्या देखना है इसमें, इन सीटू कंजर्वेशन। क्या देखना है बेटा, in situ conservation. In situ conservation में बाय टिश्यू कल्चरिंग मेथड, ऊतक संवर्धन की विधि नहीं, ये आपके एक्स सीटू कंजर्वेशन है। बाय क्रिएटिंग बायोस्फीयर रिजर्व, जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र, ये इन सीटू कंजर्वेशन है, सही है। बाय क्रिएटिंग बॉटनिकल गार्डन्स, वानस्पतिक उद्यान नहीं, एक्स सीटू कंजर्वेशन है। बाय डेवलपिंग सीड बैंक्स, तो ये भी आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया, ये भी आपके एक्स सीटू क्या है, कंजर्वेशन। अब देखो आपके बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट आपके क्वेश्चन क्या है, Arrange the following places in decreasing order of biodiversity species of birds and select the right option. निम्न स्थानों को पक्षियों की प्रजाति की जैव विविधता के घटते क्रम में व्यवस्थित कीजिए तथा सही विकल्प को चुनिए। आप क्या कहोगे, इक्वेटर से जैसे जैसे आप कहां जाओगे, पोल की तरफ जाओगे, या अपन कहें जैसे जैसे आपके लैटिट्यूड जो हैं वो आपके क्या होंगे, बढ़ेंगे, तो आपके क्या हैं स्पीसीज जो हैं वो आपके क्या होती जाएंगी, कम। जीरो डिग्री पे आपके कौन है, कोलंबिया, जहां बर्ड्स की स्पीसीज अप्रोक्सीमेट कितनी है, 1400। फिर इंडिया में थोड़ा कम है, न्यूयॉर्क और कम, और ग्रीनलैंड में ओनली कितनी रह जाती है, 56। तो कोलंबिया आपके कहाँ है, इक्वेटर यानी कि भूमध्य रेखा पे है, और ग्रीनलैंड 71 डिग्री का पे है, नॉर्थ पे। तो यहां तक आप आप क्या है सिक्वेंशियली चलोगे तो बर्ड्स की स्पीसीज का जो नंबर है वो आपके बेटा क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। ओके बेटा, नेक्स्ट अपन बात करते हैं, देखो according to IUCN red list 2014 how many species of vertebrates have been extinct, तो कितनी हुई है 338, कितना आ जाएगा 338। फिर अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपके हो जाएगा which of the following is not a reason for greater biodiversity of tropical region. निम्न में से कौन सा एक उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में अधिक जैव विविधता पाए जाने का कारण नहीं है? आपके पाए जाने का कारण नहीं है, सही है, यानी कि कौन सा रीजन नहीं है। Availability of more solar energy, अधिक सौर ऊर्जा की उपलब्धता बिल्कुल ये कारण है। मोर निके स्पेशलाइजेशन, अधिक निकेत विशिष्टीकरण बिल्कुल ये रीजन है। More time for species diversification, जाति विकास के लिए एवं विविधता हेतु अधिक समय बिल्कुल है। Large seasonal variations in environmental factors, पर्यावरणीय कारकों में अधिक मौसमी क्या है परिवर्तन, तो ये बेटा आपके क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, ये कारण नहीं है। क्यों? मौसमी परिवर्तन अधिक होंगे तो आपकी बायोडाइवर्सिटी क्या होगी, घटेगी, तो आंसर आपके चला जाएगा बेटा कौन सा, फोर्थ। फिर है आपके एनसीईआरटी की सीधी लाइनें हैं बेटा, we have a duty to care of for biodiversity, well-being and pass on our biological legacy in good order to future generation. This biodiversity conservation argument is considered in. हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम जैव विविधता की देखरेख करें और इस जैविक धरोहर को आने वाली पीढ़ियों के लिए अच्छी हालत में रखें। यह तर्क जैव विविधता के संरक्षण की किस श्रेणी में आएगा? तो ये कैसा आर्ग्यूमेंट है, इथिकल आपके क्या है आर्गुमेंट है, नैतिक आपके क्या है सुझाव है, जो अपनी मॉरल ड्यूटी बनती है, नैतिक आपके क्या बनती है ड्यूटी बनती है कि अपन बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करें और नेक्स्ट जनरेशन को इनको बढ़ा के सौंपें, ना कि अपन क्या करके घटा के। फिर है नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर है how many of the following statement are true, निम्न में से कितने कथन सही हैं। बेटा एक एक क्वेश्चन बहुत अच्छे से फ्रेम किया गया है, NEET ओरिएंटेड क्वेश्चन है और सारे के सारे एनसीईआरटी बेस्ड आपके क्या हैं, एमसीक्यूज हैं। Noise cause physiological and psychological and physiological disorder in human, शोर के कारण मानव में मनोवैज्ञानिक और कार्य के विकार पैदा होते हैं, ठीक है। Carbon dioxide and methane are commonly known as ozone depleting substance. Carbon dioxide और मीथेन सामान्यतः ओजोन अपक्षयकारी पदार्थ के रूप में जाना जाता है ना, ये आपके क्या हो गया है, बी रॉन्ग।
ये आपके क्या है, रॉन्ग है। फिर आप कहोगे यूवीबी कॉजेज स्नो ब्लाइंडनेस, यूवीबी से हिमअंधता होती है, सही है। Water prevention and control of pollution act has passed in 1974, जल रोकथाम तथा प्रदूषण नियंत्रण कानून 1974 में आपके क्या हुआ था, पास हुआ था। तो ए सही है, सी सही है और डी सही है। तो it means कौन कौन से सही है, ए, सी और डी। वो आप क्या आ जाएगा, चिपको आंदोलन 1974 is related to, क्या कहोगे आप, चिपको मूवमेंट 1974 रिलेटेड टू चिपको आंदोलन 1974 संबंधित है। तो आपके क्या हो जाएगा, ये आपके काय से संबंधित है, अपन बात करें तो ये आपके संबंधित हो जाएगा गढ़वाल हिमालय, यानी कि गढ़वाल कहां से, हिमालय से, ठीक है, दिया हुआ है एनसीईआरटी में। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आपको दे रखा है सेलेक्ट सेलेक्ट रॉन्ग मैचिंग, गलत मिलान को चुनिए। जेएफएम जॉइंट फॉरेस्ट क्या है, मैनेजमेंट सही है। फॉर्म फ्रेंड्स ऑफ अरकाटामास सही है। पान परोक्सी एसिटाइल नाइट्रेट सही है। सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, यहाँ क्लोरोफ्लोरो की जगह क्या दे रखा है, ब्रोम, ब्रोमो, तो ये आपके क्या हो जाएगा, रॉन्ग। तो यहाँ आपके क्या है, ब्रोमो, ये आपके क्या है बेटा, रॉन्ग। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपको क्या कह रखा है, देखो, how many biodiversity hot spots are present in India, Bharat में कितने जैव विविधता तप्त स्थल आपके क्या हैं, उपस्थित हैं। तो इंडिया में आपके हॉट स्पॉट जो हैं वो आपके कितने हैं बेटा, थ्री। कितने हॉट स्पॉट हो जाएंगे, थ्री। नेक्स्ट आपके मैच the column में अच्छा क्वेश्चन है, डोडो जो है वो मॉरिशस से आपके क्या हुआ है, विलुप्त हुआ है, यानी कि एक्सटिंक्ट हुआ है, तो यहाँ आपके आ जाएगा क्या, बी। रेसरपिन जो है वो आपके अल्कलॉइड है जो किससे प्राप्त होता है, रावल्फिया, तो यहाँ आपके आ जाएगा ए। बॉटनिकल गार्डन्स में एक्सिटू कंजर्वेशन होता है, तो यहाँ हो जाएगा डी। सेकर्ड ग्रुप्स जो है वो आपके कौन है, खासी एंड जयंतिया, तो आपके क्या हो जाएगा, सी। बी ए डी सी, ठीक है, बी ए डी और सी, बी ए डी और सी, तो कौन सा आंसर चला जाएगा बेटा, फर्स्ट। नेक्स्ट जो है आपसे पूछ रहा है क्या, गलत कथन को सुमेलित कीजिए या गलत, गलत सुमेलित युग्म को चुनिए। Find the wrongly match pair. Endemism species confined to one region and not found anywhere else. स्थानिकता प्रजाति केवल एक क्षेत्र तक सीमित है तथा कहीं और नहीं पाई जाती, दे रखा है आपको हॉटस्पॉट में, सही है। निके best suitable area for species, निकेत जातियों हेतु सर्वाधिक उपयुक्त स्थान, ये भी आपके क्या है, सही है। एलियन स्पीसीज विदेशज जो आपके क्या है जाति है, जैसे कौन, क्लेरियस गैरीपाइनस कहाँ आई थी, इंडिया में आई थी, जो अपनी लोकल सिचलिड मछलियों के विलुप्तीकरण का क्या बनी, कारण बनी, तो ये भी आपके क्या है, सही है। Lungs of planet tundra alpine biome, ग्रह के फेफड़े टुंड्रा एल्पाइन जीवोम नहीं है, कौन है, अमेजन रेन फॉरेस्ट, कौन है, अमेजन रेन फॉरेस्ट।
अमेजन आपके क्या हो जाएगा? रेन फॉरेस्ट। तो आंसर आपके जो है ये आपके क्या है? फोर्थ क्या है? रॉन्ग। तो फोर्थ जो है वो आपके क्या है? रॉन्ग। तो आंसर आपके जाएगा कौन सा? फोर्थ। नेक्स्ट जो है वो बेटा अपन बात करें तो आपके क्या है? Regions which very high level of species richness and high degree of endemism are called. वह स्थान जहां जातीय समृद्धि बहुत अधिक तथा उच्च स्थानिकता होती है कहलाती है। दे रखा है आपको एनसीईआरटी में, क्या कहते हैं इनको अपन? हॉट स्पॉट। क्या कहोगे? Hot spot. Next अगर अपन बात करें तो आप कहोगे क्या? African catfish which illegal introduce for aquaculture purpose is posing a threat to the indigenous catfishes. मत्स्य पालन के उद्देश्य से अफ्रीकन कैटफिश को हमारी नदियों में लाया गया। अब ये हमारी नदियों की मूल अशल्क मीन के लिए खतरा पैदा कर रही है। ये मछली आपकी कौन सी है? क्लेरियस गैरीपाइनस। कौन सी है? क्लेरियस गैरीपाइनस। एनसीईआरटी में दे रखा है बेटा साफ। मैंने फिर कहा है आपको डाटाबेस क्वेश्चंस यहां से बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, याद करने वाली चीजें यहां बहुत ज्यादा हैं, इसीलिए क्वेश्चन भी तीन से चार यहां से बेटा दोनों चैप्टरों से बनते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन बहुत अच्छा है। How many statements are correct regarding biological oxygen demand? जैविक ऑक्सीजन मांग के संदर्भ में कितने कथन सत्य हैं? तो आपने क्या कहा था, ये वन लीटर आपके क्या है, वाटर सैंपल है, इसमें जो भी आपके ऑर्गेनिक मटेरियल है इसको डिग्रेड करने के लिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म जितने अमाउंट में O2 का क्या करते हैं, कंजप्शन करते हैं, उसको अपन कहते हैं क्या, BOD. Amount of O2 requires by microbes to decompose organic waste. सही है बेटा ये तो। अमाउंट ऑफ O2 produced ना, प्रोड्यूस्ड का यहां से कोई भी लेना देना नहीं है। Amount of O2 requires by microbes to survive, O2 की मात्रा जो सूक्ष्म जीवों के रहने के लिए आपके क्या है, आवश्यक है ना। यहां आपके बायोकेमिकल जो ऑक्सीजन डिमांड है वो अपन किससे रिलेटेड लेते हैं, ऑर्गेनिक मटेरियल के डिग्रेडेशन से। और इन ऑर्गेनिक मटेरियल के डिग्रेडेशन में जितने अमाउंट में O2 जो है वो आपके क्या होती है, यूज होती है, कंज्यूम होती है, उसको ही अपन क्या कहेंगे, बीओडी। तो रेफरेंस जो है वो वाटर पॉल्यूशन के आपको क्या, क्या लेना है, रिगार्डिंग लेना है। क्यों? वाटर पॉल्यूटेड जो भी पॉल्यूटेड कोई भी सैंपल है उसमें जितना पॉल्यूशन है, जितने ऑर्गेनिक मटेरियल है, इसको डिग्रेड करने के लिए एरोबिक ऑर्गेनिज्म जितने अमाउंट में आपके O2 का क्या करते हैं, कंजप्शन करते हैं, उसको अपन कहते हैं बेटा क्या, बीओडी, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। ठीक है, तो ओनली यहां ए आपके क्या होगा, सही। तो आंसर जाएगा आपके क्या, केवल ए, यानी कि आंसर हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, given below is the diagrammatic sketch of a certain type of scrubber. Identify the arrows label A, B, C and D and select the right option about them. देखो राइट ऑप्शन इसमें आप देखोगे ए जो है वो आपके क्या है, इम्प्योर आपके क्या है, एयर।
इम्प्योर आपके क्या है, एयर है। बी जो है वो आपके क्या है, पार्टिकुलेट मटेरियल, ठीक है। सी जो है वो आपके क्या है, वाटर और लाइम स्प्रे, वाटर और लाइम स्प्रे। और डी जो है वो आपके क्या है, क्लीन एयर, ठीक है। स्क्रबर का ये आपके क्या है, डायग्राम है। तो आप देख लें ऐसा कहां दे रखा है। ए जो है इम्प्योर या डर्टी एयर हो जाएगा, बी जो है वो आपके हो जाएगा पार्टिकुलेट मैटर, फिर आपके सी जो है वो आपके वाटर और लाइम स्प्रे है, और डी जो है वो आपके क्या है, क्लीन एयर। तो आंसर जो है वो बेटा आपके चला जाएगा कौन सा, तीन। नेक्स्ट अपन कहें क्या, given below are some utilitarian services of biodiversity for the benefit in a box. How many of them are broadly utilitarian services of biodiversity? नीचे बॉक्स में लाभ के लिए जैव विविधता की कुछ उपयोगी सेवाएं हैं, इनमें से कितनी जैव विविधता के लिए विस्तृत उपयोगवादी हैं? तो विस्तृत उपयोगवादी ये हैं जिनकी चाह कर भी आप कीमत अदा नहीं कर सकते, तो पॉलिनेटर्स हो जाएंगे। इसके अलावा आपके क्या है, गैसियस कंपोजिशन और watching spring flowers in bloom. तो कितना हो जाएगा वन, इसके बाद टू और इसके बाद कितना हो जाएगा थ्री। परागणकारी हो जाएंगे, गैसीय संगठन हो जाएगा और पूर्णतः प्रस्फुटन में बसंत पुष्पों को आपके क्या करना, देखना। तो आपके कितने हैं, थ्री। नेक्स्ट जो है वो आपके डीडीटी से रिलेटेड क्वेश्चन है। How the high concentration of DDT is harmful to the birds. DDT की उच्च सांद्रता पक्षियों के लिए किस प्रकार आपके क्या है, हानिकारक है। It disturb calcium metabolism in the birds. यह पक्षियों में कैल्शियम के उपापचय को क्या करता है, बाधित करता है, बिल्कुल सही है। It cause thinning of egg cell, यह अंड कवच को पतला करता है, ये भी सही है। It causes premature breaking of eggs, यह अंडों को अपरिपक्व अवस्था में तोड़ता है, ये भी सही है। तो ये तीनों सही है, तो आपके क्या हो जाएगा, more than one are correct, एक से अधिक आपके क्या है, सही है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपको दे रखा है क्या, which elements is mainly responsible for the depleting of ozones. तो आपके कौन है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, और इसमें मेनली उत्प्रेरक की तरह काम करता है कौन, क्लोरीन। तो कौन आ जाएगा, क्लोरीन। पैलेडियम, रोहाडियम, ये कैटालिटिक कन्वर्टर में काम आते हैं। क्रोमियम का यहाँ कोई रेफरेंस नहीं है, तो कौन सा चला जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट आपके ग्लोबल वार्मिंग का क्वेश्चन दे रखा है। Global warming can be controlled by, तो इंक्रीजिंग डिफॉरेस्टेशन नहीं, डिफॉरेस्टेशन इंक्रीज होगी तो आपके क्या है, CO2 का आपके क्या है, कंसंट्रेशन बढ़ेगा, तो आपके कौन, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी। इंक्रीजिंग डिफॉरेस्टेशन ना, reducing deforestation, cutting down use of fossils fuel, बिल्कुल सही है कि अपन डिफॉरेस्टेशन को कम करें और फॉसिल फ्यूल जिससे आपके CO2 का इमिशन होता है उसको भी अपन क्या करें, कम करें। तो आंसर आपके हो जाएगा वनोन्मूलन को घटाकर तथा जीवाश्म ईंधन के उपयोग को आपके क्या करके घटा के, तो आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट जो है वही एनसीईआरटी का आपको कर्व दिया हुआ है, ये जो है वो आपके क्या है बताओ, अगर अपन बात करें तो आपके ये हो जाएगा कौन, एंजियोस्पर्म।
कौन हो जाएगा? एंजियोस्पर्म। ये आपके कौन है? फंजाई। ये आपके कौन है? फंजाई, ठीक है। इसके बाद जेड जो है वो आपको कौन होगा? मॉसेज। जेड जो है वो आपके कौन हो जाएगा? मॉस। बाकी आपको मेंशन कर ही रखा है। तो ऐसा ऑप्शन जो है एक्स जो है एंजियोस्पर्म, वाई जो है वो आपके क्या है? फंजाई, और जेड आपके क्या है? मॉसेज। तो आपके आंसर आ जाएगा कौन सा? फोर्थ। कौन सा आंसर जाएगा बेटा? फोर्थ। देखो बेटा नेक्स्ट है which of the following is include in evil, इसको आपको पढ़ना है क्या? क्वार्ट्रेट, एविल क्वार्टेट। निम्नलिखित में से कौन सा एविल क्वार्टेट से संबंधित है? तो आपके क्या हो जाएगा? प्लांटेशन नहीं है, एलियन स्पीसीज इन्वेजिनेशन बिल्कुल है, ऑर्गेनिक फार्मिंग नहीं है, कंजर्वेशन ऑफ स्पीसीज ये भी आपके क्या है? नहीं है, वृक्षारोपण, विदेशी जातियों का आपके क्या है? आक्रमण, कार्बनिक खेती और जातियों का संरक्षण। तो आंसर जो है वो बेटा आपके आ जाएगा क्या? सेकंड। फिर जो है नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आप क्या कहोगे? Nile perch when introduced in Lake Victoria of South Africa resulted in, जब दक्षिण अफ्रीका की विक्टोरिया झील में नाइल पर्च को लाया गया तो परिणाम स्वरूप आपके क्या हुआ? Elimination of native species of cichlid fishes, cichlid मछली मछलियों की देसी प्रजातियों का आपके क्या हो गया? उन्मूलन, ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आप क्या जाएगा? Ramesh Chandra Dagar has created, Ramesh Chandra Dagar ने आपके क्या गठित किया था? तो इन्होंने गठित किया था हरियाणा किसान वेलफेयर क्लब, यानी कि हरियाणा किसान वेलफेयर क्लब इन्होंने आपके क्या किया था? गठित किया था। फिर अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट आपकी हो जाएगा क्या? नेक्स्ट अगर बात करें अपन तो what change occurs temperature and biodiversity when we move zero degree to sixty degree north और साउथ। तापमान तथा जैव विविधता में क्या परिवर्तन होता है जब हम जीरो डिग्री से साठ डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांश की ओर जाते हैं? तो यहां आप क्या कहोगे? जैसे जैसे लैटिट्यूड आपके क्या होंगे? बढ़ेंगे, तो टेम्परेचर जो है वो आपके क्या होता जाएगा बेटा? डिक्रीज होता जाएगा, ठीक है। तो यहां आपके क्या हो जाएगा? डिक्रीज, यानी कि आपके क्या होगा? घटेगा, डाइवर्सिटी भी घटेगी और टेम्परेचर जो है वो भी आपके क्या हो जाएगा? घट जाएगा। All through the production of ozone depleting CFCs is being controlled by the Montreal Protocol. CFCs are still found in certain products in many industrialized countries. Which of the following too many contains CFCs? यानी कि CFC जो है इनमें से किन दो में आपके क्या होता हो सकती है, उपस्थित हो सकती है? तो इलेक्ट्रिकल आपके क्या है, अप्लायंसेज, ऑफिस इक्विपमेंट्स, इसके अलावा आपके क्या है, मेडिकल एनेस्थेटिक्स, इसके अलावा आपके किसमें हो जाएगी ये कूलेंट इन ओल्डर रेफ्रिजरेटर्स, और आपके किसमें हो जाएगी एसी, यानी कि आपके काय में एयर कंडीशनर्स में। तो मेन कॉज जो होगा वो आपके कौन सा आएगा? फोर्थ, क्योंकि पुराने रेफ्रिजरेटर से सीएफसी जो है वो ज्यादा मात्रा में आपके क्या होता है बेटा, इमिट होता है।
फिर आप कहोगे which of the following statement is correct, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Passenger pigeon become extinct due to co extinction, ना ओवर एक्सप्लोइटेशन के कारण ये आपके क्या हुए थे, लुप्त हुए थे। Species diversity increases from pole to equator, तो सही है, इक्वेटर से पोल जा रहे हो तो घट रही है, तो पोल से इक्वेटर आओगे तो क्या होगी, बढ़ेगी। High trophic level in food chain are less susceptible to extinction, खाद्य श्रृंखला में उच्च पोषक स्तर पर विलुप्त होने के लिए आपके क्या हैं, कम संवेदी है ना, ये आपके क्या होते हैं, हाई संवेदी होते हैं। Today the tropical rain forest occupies 36% of percent area of earth, तो ये भी आपके क्या है, रॉन्ग है। तो आपके क्या है, जो सही हो जाएगा वो आपके कौन सा है, species diversity increase from pole to equator. Equator से पोल जाते हो तो घटते हो, तो पोल से इक्वेटर आओगे, आओगे तो आपके क्या होगी, बढ़ेगी। नेक्स्ट नीचे आपके दिया हुआ है क्या, how many statements are correct from the list given below, नीचे दी गई सूची में से कितने कथन आपके क्या हैं, सही हैं। Ecosan toilets are used in area of Kerala and Sri Lanka, Ecosan शौचालय केरला और श्रीलंका में आपके क्या होते हैं, प्रयुक्त होते हैं, बिल्कुल सही है। Water prevention and control of pollution act 1974 सही है। National forest policy 1988 of India has recommended 67% for forest cover for plains, plains नहीं है, हिली एरियाज है। फिर है the concept of joint forest management JFM introduced by government of India 1971, ये आपके क्या है, रॉन्ग है। तो आपके ए और बी आपके क्या है, सही है, सी और डी आपके क्या हो गए, रॉन्ग। तो ये आपसे पूछ रहा है क्या, सही कथन पूछ रहा है, यानी कि आपके क्या है, ट्रू पूछ रहा है, तो ट्रू आपके कौन हो जाएँगे, ए एंड बी। तो आंसर जो है वो बेटा आपके आएगा क्या, 3। नेक्स्ट अगर आप देखोगे तो बेटा आप कहोगे क्या, the second highest relative contribution of the green house gases of, सबसे ज्यादा किसका है, CO2 का, उसके बाद में आपके किसका होता है, CH4 का। तो सेकंड जो है वो आपके किसका हो जाएगा, CH4 का। फिर अपन बात करें एक्स सीटू कंजर्वेशन के आपके क्या है, choose the pair of ex situ conservation, botanical garden, zoological park, herbarium. Herbarium में आपके क्या है, कोई कंजर्वेशन नहीं होता है, टैक्सोनॉमिक आपके क्या है, ऐड है, तो ये आपके क्या हो गया, wrong. Wild life safari park आपके किसमें आ जाएगा, wild life safari park, seed bank और हॉट स्पॉट, तो इसमें हॉट स्पॉट क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। इन सीटू आपके क्या है, कंजर्वेशन है। टिश्यू कल्चर, जीन बैंक और क्रायो प्रिजर्वेशन, तो ये आपके क्या हो जाएगा, सही। Zoological park, wild life safari और आपके क्या है, वाइल्ड लाइफ आपके सेंचुरीज, तो यहाँ सेंचुरीज प्रॉब्लम करेगी, तो ये भी आपके क्या है, रॉन्ग। तो आपके ये रॉन्ग हो गया, इसके अलावा हॉट स्पॉट वाला रॉन्ग हो गया, इसके अलावा आपके क्या है, सेंचुरीज वाला रॉन्ग हो गया। तो सही जो है वो आपके कौन सा है, थर्ड, ऊतक संवर्धन, जीन बैंक और cryo preservation, tissue culture, gene bank and cryo preservation.
फिर अगर अपन बात करें तो देखो ये आपसे उल्टा पूछ लिया है, if species area relationship among the very small area have low biodiversity. जब ये लार्ज एरिया होता था जहां बायोडाइवर्सिटी ज्यादा है तभी आपकी लाइन कैसी हो जाती थी, मच स्टीपर। तो आपके छोटा एरिया है जहां बायोडाइवर्सिटी कम है तो ये आपके क्या हो जाएगा, लेस स्टीपर। तो यह कम आपके क्या होगी, स्टीपर होगी। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपके क्या दे रखा है, the earth summit 1992 was based on, पृथ्वी सम्मेलन 1992 किस पर आधारित था, तो एक कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी, इस पर आपके क्या था, आधारित था। कौन, अर्थ समिट। इसके अलावा खराब ओजोन क्षोभ मंडल में होती है और अच्छी ओजोन जो है वो समताप मंडल में पाई जाती है। तो बैड ओजोन जो है वो आपके मिल जाएगी किसमें, किसमें मिलेगी बताओ, ट्रोपोस्फियर में। किसमें मिलेगी, ट्रोपोस्फियर में। तो ये आपको मिल जाएगी किसमें, ट्रोपोस्फियर में, क्षोभ मंडल में। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो सिंपल सी बात है, ये आपको सीधा एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है। Relationship between the species richness S and area representation in the following graph is described by the equation. तो अपन क्या कहते हैं, लॉग एस, क्या कह देते हो, लॉग एस बराबर log C plus Z log आपके क्या हो जाएगा, ए। तो आपके क्या है, log S log C Z log A. तो आंसर आपके आ जाएगा क्या, सेकंड। आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो बेटा आपको क्या दे रखा है, with the rise of organic matter dissolved oxygen, जैसे जैसे आपके क्या है किसी भी सैंपल में आपके क्या बढ़ेंगे, ऑर्गेनिक मटेरियल आपके क्या होंगे, बढ़ेंगे। ऑर्गेनिक मटेरियल की मात्रा आपके क्या होगी, इंक्रीज होगी, तो डिजॉल्व ऑक्सीजन जो है वो आपके क्या हो जाएगी, डिक्रीज। फिर आप कहोगे नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो sanitary landfills are mainly related to, sanitary landfills मुख्यतः आपके किससे संबंधित हैं, तो ये आपके किससे संबंधित हैं, सॉलिड वेस्ट यानी कि ठोस अपशिष्ट। फिर आप कहोगे नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो discharge of sewage in rivers lead to, जैसे ही आप डिस्चार्ज छोड़ते हो तो बीओडी जो है वो तो आपकी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, और डिजॉल्व ऑक्सीजन जो है वो आपकी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। तो बीओडी बढ़ जाएगी और डीओ जो है वो आपकी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आप क्या कहोगे, choose incorrect one with respect in situ conservation. स्वस्थानीय संरक्षण के संदर्भ में गलत कथन का चयन कीजिए या गलत का चयन कीजिए। नेशनल पार्क स्वस्थानीय संरक्षण है, इन सीटू कंजर्वेशन है, सेंचुरीज में इन सीटू कंजर्वेशन है, बायोस्फीयर रिजर्व में इन सीटू कंजर्वेशन है, क्रायो प्रिजर्वेशन जो है वो आपके क्या होगा, एक्स सीटू कंजर्वेशन। क्या होगा, एक्स सीटू कंजर्वेशन। तो यहां आपके क्या है, विषम कौन सा हो जाएगा, फोर्थ। तो फोर्थ जो है वो आपके क्या है, क्रायो प्रिजर्वेशन, जो आपके कैसा है, एक्स सीटू कंजर्वेशन। तो आंसर जो है वो आपके क्या हो जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो आपको दे रखा है क्या, Select the odd one one out with respect to the consequence of deforestation. वनोन्मूलन के परिणाम के संदर्भ में विषम विकल्प का क्या कीजिए, चयन कीजिए। डिस्टर्ब्स हाइड्रोलॉजिकल साइकिल सही है, लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी बिल्कुल सही है, ये इसके अलावा डेजर्टिफिकेशन ये भी आपके किया सही है, decrease CO2 concentration is and atmosphere यानी कि वातावरण में CO2 की सांद्रता में आपके क्या होगी, कमी, डिक्रीज नहीं होगा, क्या आएगा, इंक्रीज। तो ये आपकी फोर्थ जो है वो आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। तो आंसर आपके आ जाएगा कौन सा, फोर्थ। ठीक है, वातावरण में CO2 की सांद्रता में कमी नहीं होगी, क्या होगी, अधिकता। क्या आएगी बेटा, अधिकता। नेक्स्ट जो है वो आपके कह रहा है क्या, अच्छा क्वेश्चन है, which one is correct about the electronic waste. विद्युत अपशिष्ट के बारे में कौन सा एक सही है। Can not be recycled, ये आपके रिसाइकल हो सकते हैं, तो ये आपके क्या है, रॉन्ग हो गया। Never export to developing countries, विकासशील देशों में कभी भी निर्यात नहीं किया जा सकता, ये भी रॉन्ग है। Do not contain toxic substance, toxic substance इसमें होते हैं, तो ये भी आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। आर बरिड और इंसिनर्ड, यानी कि आपके क्या है, जमीन में दफना दिए जाते हैं या फिर आपके क्या कर दिए जाते हैं, जला दिए जाते हैं। एनसीईआरटी का फर्स्ट स्टेटमेंट ही है, तो ये आपके क्या हो गया, सही हो गया। तो पुनर्चक्रण नहीं किया जा सकता, गलत। विकासशील देशों में निर्यात नहीं, ये भी गलत। इसमें विषैले पदार्थ नहीं होते, ये भी गलत। तो आपके क्या आ जाएगा सही, जमीन में आपके क्या कर दिए जाते हैं, दफना दिए जाते हैं या फिर आपके क्या कर दिए जाते हैं, जला दिए जाते हैं। फिर अपन नेक्स्ट बात करें तो फिर है which of the following is a unique feature of biodiversity hotspot. जैव विविधता हॉटस्पॉट की निम्न में, में से कौन एक विशिष्ट विशेषता है। Very low levels of species richness नहीं, हाई डिग्री ऑफ एंडेमिज्म बिल्कुल पाया जाता है, हैव मनी एलियन स्पीसीज नहीं, एलियन स्पीसीज नहीं होंगी लेकिन नहीं तो लोकल स्पीसीज को क्या कर देंगी, खत्म कर देंगी। डू नॉट नीड प्रोटेक्शन, सुरक्षा की आवश्यकता नहीं होती, सुरक्षा की आवश्यकता होती है। तो आपके सही जो है वो आपके क्या है, हाई डिग्री एंडेमिज्म। जातीय प्रचुरता के निम्न नहीं उच्च हैं, विशेष क्षेत्रिकता की उच्च कोटि सही है, कई विदेशी जातियों की उपस्थिति, ये आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। सुरक्षा की आवश्यकता नहीं होती, ये भी आपके क्या हो गया, रॉन्ग। तो आंसर जो है वो आपके जाएगा कौन सा, सेकंड। फिर आप कहोगे सीधा एनसीईआरटी का डाटा, हाउ मनी आपके क्या है, क्या दे रखा है, how many species of amphibians present in Amazon rain forest. उभयचरों की कितनी प्रजातियां अमेजन वर्षा वनों में आपके क्या हैं, उपस्थित हैं, तो कितनी हो जाएंगी, 427। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आप कहोगे क्या, देखो Which one is not correctly match related to the biodiversity region in India? निम्नलिखित में से कौन सा भारत में जैव विविधता के क्षेत्रों के संबंध में सही सुमेलित नहीं है? बायोस्फीयर रिजर्व 14 है, बिल्कुल सही है। नेशनल पार्क जो है वो सत्तानवे ना होके कितने हैं? 90, ठीक है, 90 हैं तो ये रॉन्ग हो गया। वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज 448 हैं, वन्य जीव अभ्यारण्य 448 हैं, तो ये भी आपके क्या हो गया? सही हो गया। बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट 3 है, जैव विविधता हॉटस्पॉट आपके कितने हैं? 3, तो ये भी आपके क्या हो गया? सही हो गया। तो आंसर जो है वो आपके कितना है? 2। फिर है आपके क्या कह रहा है देखो, the national forest policy of India has recommended, Bharat की राष्ट्रीय वन नीति ने सुझाव दिया है, क्या दिया था? 67% आपके फॉरेस्ट होने चाहिए किसमें? हिली एरियाज में। तो फर्स्ट ही सही हो गया। पहाड़ियों के लिए 67% वन आपके काय का आच्छादन का, तो ये आपके क्या है? सही है। फिर आप कहोगे क्या शैवालीय प्रस्फुटन का सवाल है, algal bloom is caused mainly due to, शैवालीय प्रस्फुटन मुख्यतया किसके कारण होता है? भाई आपके क्या है, लार्ज अमाउंट ऑफ न्यूट्रिएंट्स आपके प्रेजेंट होंगे किसमें? लेक में, तब आपके क्या होगा? एल्गल ब्लूम। तो पोषक तत्वों की आपके क्या हो, बड़ी आपके मात्रा क्या हो, प्रेजेंट हो, तो इसके कारण जो है वो आपके क्या होता है बताओ, आपकी वृद्धि होती है काय की? एल्गल ब्लूम, ब्लूम की। भाई आपके ये इसलिए नहीं आ सकता, देखो decrease in the BOD, BOD में आपके क्या है, डिक्रीज जो है नहीं होता, बीओडी में आपके क्या होता है, इंक्रीमेंट होता जाता है जैसे जैसे एल्गल ब्लूम आता जाता है। क्यों? क्योंकि ये डिजॉल्व ऑक्सीजन को क्या करता जाता है, कंज्यूम करता जाता है। फिर अपन बात करें किसमें, सेलेक्ट द मिसमैच, गलत मिलान का चयन कीजिए। एवी एम्बोल्ट स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप दिया था। David Tilman describe the biodiversity at all level, जैव विविधता का सभी स्तरों पर वर्णन जो किया था वो आपके किसने किया था बेटा? एडवर्ड विल्सन ने। किसने किया था ये काम? एडवर्ड विल्सन ने। किसने किया है? एडवर्ड विल्सन ने। एनसीईआरटी में साफ मेंशन कर रखा है, तो ये आपके क्या हो गया? रॉन्ग। रॉबर्ट में global species diversity, Paul Ehrlich Revett Popper hypothesis दी, तो ये सही है, ये सही है, तो रॉन्ग आपके हो गया क्या? डेविड टिलमान ने ना देखिए किसने दिया था? एडवर्ड विल्सन ने। यहाँ क्या आएगा? एडवर्ड विल्सन। तो ये आपके क्या है, सेकंड क्या है, रॉन्ग है। तो आंसर जो है वो बेटा आपके क्या हो जाएगा, सेकंड। फिर आपके नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन चलें तो आपके दे रखा है for many taxonomic groups species inventories are more complete in temperate than tropical countries because, कई वर्गिकी समूह के लिए वर्गिकी समूह की जातियों की खोज उष्णकटिबंधीय देशों की अपेक्षा शीतोष्ण यानी कि टेम्परेट देशों में अधिक पूर्ण है। क्यों? क्योंकि सीधी सी बात है, टेम्परेट रीजन में उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों की अपेक्षा जातीय विविधता जो है वो बेटा आपके क्या है, कम है। तो आप कहोगे temperate regions harbours less species than the tropical regions, शीतोष्ण क्षेत्रों में उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों से कम आपके क्या हैं, प्रजातियां हैं। तो आंसर जो है वो आपके क्या हो जाएगा, सेकंड। शीतोष्ण क्षेत्रों में उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों से कम क्या हैं, प्रजातियां हैं।
फिर नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपके क्या हो जाएगा, आई कॉर्निया एक्सोटिक स्पीसीज है, फर्स्ट का आपके क्या आ जाएगा D. Narrowly utilitarian obvious reasons for biodiversity conservation A हो जाएगा। मेन कॉज हैबिटेट डिस्ट्रक्शन है तो आपके क्या हो जाएगा बी। हॉटस्पॉट जो है उसमें आपके क्या आ जाएगा हाई एंडेमिज्म, तो आपके क्या आ जाएगा सी। डी ए बी सी, तो यहाँ आपके कहाँ दे रखा है डी ए बी और सी, तो आंसर आपके हो जाएगा कौन सा, सेकंड। फिर आप कहोगे क्या, broadly utilitarian argument for conserving biodiversity release to the, जैव विविधता के संरक्षण के लिए विस्तृत उपयोगी तर्क वितर्क संबंधित है, जिसकी अपन कॉस्ट क्या नहीं कर सकते, पे नहीं कर सकते, और अपन को क्या दे रहा है, बेनिफिट दे रहा है, तो ये आपके क्या आ जाएगा, aesthetic pleasure we derive from nature, रसास्वाद जिसे हम प्रकृति से अपन क्या करते हैं, व्युत्पन्न करते हैं, तो आंसर आपके आ जाएगा क्या, सेकंड। फिर आप कहोगे नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपके कौन सा हो जाएगा, कौन सा अमेजन वर्षा वन के संदर्भ में आपके सही नहीं है, which is are incorrect about Amazon rain forest, it is called lungs of America नहीं, क्या किया जाता है, earth. It's being cut and cleared for cultivation of sugar cane, sugar cane नहीं है राइस है। The largely tropical rain forest north नहीं है, क्या है, साउथ, ये भी रॉन्ग हो गया। इट हर्बेरियस प्रोबेबली फ्यू नहीं, आपके क्या है, हाई स्पीसीज हैं, तो ये भी रॉन्ग है, ये भी रॉन्ग है, ये भी रॉन्ग है और ये भी रॉन्ग है। तो आपसे पूछा है कौन सा अमेजन वर्षावन के संदर्भ में सही नहीं है, तो चारों ही आपके क्या हैं, रॉन्ग है, तो आंसर आ जाएगा आपके कौन सा, फोर्थ। फिर अगर अपन नेक्स्ट बात करें तो आपकी क्या हो जाएगी, देखो which one of the following is not caused by global warming, निम्नलिखित में से कौन सा वैश्विक उष्णता के कारण नहीं होता। मेल्टिंग ऑफ ग्लेशियर होता है, change in the rainfall pattern बिल्कुल होता है, increase in the sea level बिल्कुल होता है, increase in crop production फसल व्र-, उत्पादन में आपकी वृद्धि नहीं होती, फसल उत्पादन में आपके क्या होता है, डिक्रीमेंट, क्या होता है, डिक्रीमेंट, तो ये आपके क्या है, रॉन्ग है। फसल उत्पादन में वृद्धि नहीं होती, क्या होती है, कमी होती है, तो आंसर जो है वो आपके क्या हो जाएगा, फोर्थ। फिर अगर अपन बात करें किसकी, 88 की, तो देखो the relative contribution of various green house gases to total global warming is given in the following diagram. भाई आपके ए जो है 60% जो है वो तो आपके कौन हो जाएगा, CO2, 20% आपके कौन है, CH4, फिर आपके आ जाएगा कौन, CFC, और फिर आपके आ जाएगा क्या, N2O। ठीक है, तो ऐसा आपके कहाँ दे रखा है, देखो ए जो है वो आपके CFC है, बी जो है वो आपके CH4 है, भाई ए जो है वो CO2, B आपके CH4, third आपके CFC और डी आपके क्या हो जाएगा, N2O। तो आपके कौन सा आंसर हो जाएगा, सेकंड। ठीक है, CO2, उसके बाद CH4, फिर आपके क्या आ जाएंगे CFC और डी आपके क्या आ जाएगा, N2O। तो आंसर जो है वो आपके कौन हो जाएगा, सेकंड।
फिर अगर अपन बात करें नेक्स्ट, ध्वनि प्रदूषण, noise pollution is measured in, ध्वनि प्रदूषण को किसमें मापते हैं बेटा अपन? डेसिबल में। डॉब्सन यूनिट में अपन ओजोन की क्या मापते हैं, मापते हैं मोटाई, टॉक्सिक सबस्टांस की सांद्रता पीपीएम में और क्यूबिक सेंटीमीटर, ये आपके क्या है वेरियस क्षेत्रफल की क्या है इकाई है। तो यहाँ आंसर हो जाएगा आपके क्या डेसिबल, यानी कि फर्स्ट। फिर नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आप क्या कहोगे, देखो the cause of decline in the population of reptiles and birds is, सरीसृप तथा पक्षियों की समष्टि में गिरावट का आपके कारण जो है वो आपके कौन होता है, डीडीटी। तो आंसर जो है वो आपके क्या आ जाएगा, डीडीटी। फिर आप कहोगे क्या, सीधी एनसीईआरटी की लाइन है, presence of more than 50,000 distance different strains of rice in India is mainly due to, Bharat में चावल की 50,000 से अधिक प्रभेदों की उपस्थिति का मुख्य कारण जो है वो आपके क्या है, जेनेटिक डाइवर्सिटी, यानी कि आपके क्या है अनुवांशिक विविधता, ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन बात करूं तो चूज the incorrect statement, गलत कथन का चुनाव करें। The Montreal protocol is associated with the control of emission of ozone depleting substances. Montreal protocol ozone अपक्षय करने वाले पदार्थों के उत्सर्जन के नियंत्रण से संबंधित है, बिल्कुल सही है। Methane and carbon dioxide are green house gases, methane और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो ग्रीन हाउस गैसेज हैं, बिल्कुल सही है। Dobson units are used for the major oxygen content, ना किसके लिए होता है ये, ओजोन के लिए, ठीक है। तो ये आपके क्या हो गया, wrong. Use of the incinerators and crucial to disposal of hospital waste, भस्मिक का उपयोग अस्पतालों में व्यर्थ पदार्थों के निष्कासन के लिए होता है, ये भी आपके क्या है, सही है। देखो बेटा एक चीज देखो आप, एक एक स्टेटमेंट जो है एनसीईआरटी का एक एक पैरा जो है, चाहे ई वेस्ट हो, चाहे इंसिनरेटर यानी कि हॉस्पिटल वेस्ट हो, चाहे एल्गल ब्लूम हो, चाहे अपन क्या बात करें डिजोल्व आपके काय की मेटल्स की बात करें, हर लाइन से आपके क्वेश्चन क्या किया गया है, क्रिएट किया गया है। तो यहाँ आपके डॉब्सन यूनिट में अपन ओजोन की मोटाई क्या करते हैं, मापते हैं। तो यहाँ रॉन्ग जो है वो आपके कौन सा हो जाएगा, थर्ड। ये आपके क्या है रॉन्ग, फर्स्ट सही है, सेकंड सही है और फोर्थ सही है। तो आंसर जो है वो आपके क्या हो जाएगा, थर्ड। फिर आपको करना है क्या, नाइन आपके 93 यानी कि match the column first with column second, Khasi and Jaintia hills. इसके बाद में देखो आप सीधा साधा ले लें आप इसमें, कियोचरोपरी लेक आपके किसमें है, सिक्किम में, तो डी का आपके क्या हो जाएगा, थर्ड। अरावली हिल्स जो है वो राजस्थान में है, तो आपके क्या हो जाएगा, फोर्थ। फिर अगर अपन बात करें चंदा और बस्तर, ये आपके कहाँ है, मध्य प्रदेश में, तो आपके क्या हो जाएगा, सेकंड। और एक खासी और जयंतिया जो है वो आपके कहाँ है, मेघालय में, तो इसका आंसर जो है वो आपके कौन सा आ जाएगा बेटा, सेकंड।
फिर अगर अपन बात करें in the following diagram of electrostatic precipitators X H, दिए गए स्थिर वैद्युत अभिक्षेपित्र में एक्स क्या है, तो एक्स आपको हाई वोल्टेज का आपके क्या है, करंट है, जिसको अपन कहते हैं कोरोना डिस्चार्ज, कोरोना विसर्जन। तो कौन सा आ जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आप क्या कहोगे, world's most problematic aquatic weeds, विश्व की सबसे अधिक समस्याग्रस्त जलीय खरपतवार है, तो आपकी कौन सी होती है, आई कॉर्निया, सबसे समस्याग्रस्त, जिसको अपन क्या कहते हैं, टेरर ऑफ बंगाल, यानी कि बंगाल का आतंक। क्या बोल देते हो उसको आप, बंगाल का आतंक। हम बेटा नेक्स्ट है match correctly the following, choose the correct option. निम्न में से सही रूप में मिलान करें और सही विकल्प का आपके क्या करें, चयन करें। तो आपके सबसे पहले जो है वो आपके क्या है, 1981। तो 1981 जो है इसमें आपके क्या हुआ था, air prevention and control of pollution act. तो आपके कौन सा आ जाएगा, सेकंड, यानी कि डी जो है इसमें आप भरोगे क्या, सेकंड। फिर 1986 जो है उसमें आप क्या कहोगे, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन आपके क्या हुआ था एक्ट, तो आपके क्या आ जाएगा, फर्स्ट। फिर 87 जो है उसमें आपके क्या हुआ है, जो नॉइस पॉल्यूशन जो है उसको इसमें आपके क्या किया गया है, इंक्लूड किया गया है। तो बी जो है वो आपके क्या हो जाएगा, नॉइस जो है वो आपके काय में, एयर पॉल्यूशन में आपके क्या हुई थी, इंक्लूड इंक्लूड हुई थी। तो बी जो है उसका आपके आ जाएगा क्या, फोर्थ। और आपके क्या है, वाटर एक्ट जो है, वाटर पॉल्यूशन एक्ट जो है वो आपके बना था 1974 में, तो इसका आपके क्या हो जाएगा, थर्ड। तो इस हिसाब से आप मैच कर लें, जिसमें आपके क्या दे रखा हो, 1981 जो है उसमें तो बेटा आपके क्या हो गया है बताओ, सेकंड, यानी कि एयर प्रिवेंशन एंड कंट्रोल आपके क्या है, पॉल्यूशन एक्ट, तो ये आपके क्या है, दो। फिर 1986 जो है इसमें आपके क्या किया गया है, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, तो इसमें आपके क्या हो जाएगा, एक। 1987 में आपके इसमें नॉइस पॉल्यूशन को क्या कर दिया गया, इंक्लूड कर दिया गया। और 1974 में आपके क्या है, वाटर एक्ट या वाटर पॉल्यूशन क्या हुआ है, आपके क्या हुआ है, एक्ट हुआ है। जो वाटर पॉल्यूशन एक्ट कितने पे दे रखा है, थर्ड पे, तो आपके क्या आ जाएगा, 3 4 1 2, 3 4 1 और 2, तो आंसर आपके आ जाएगा कौन सा बेटा, फर्स्ट। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो वही एनसीईआरटी की line, if there is no greenhouse effect the average temperature at surface of earth would would have been, यदि ग्रीन हाउस प्रभाव नहीं होता तो पृथ्वी की सतह का औसत तापमान जो है वो आपके कितना होगा, माइनस अट्ठारह डिग्री सेल्सियस। ठीक है बेटा। नेक्स्ट अगर अपन चलें, find the odd one about with respect to the effect of UVB. तो यूवीबी से आपके क्या है, damage of DNA and mutation होता है, एजिंग ऑफ स्किन यानी कि त्वचा में बुढ़ापे के लक्षण आते हैं, ब्लू बेबी सिंड्रोम जो है वो आपके मेटल के कारण होता है, स्नो ब्लाइंडनेस भी इसके कारण होता है। तो क्या नहीं होता इसके कारण, ब्लू बेबी सिंड्रोम। तो आंसर आपके हो जाएगा क्या, थर्ड।
फिर आप कहोगे क्या नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आप क्या कहोगे, in collaboration with which one Ahmad Khan prove that blends of polyblend and bitumen when used to lay roads enhance the bitumen water repel properties and help to increase road life by a factor of 3। तो ये आपके किस किस के उससे आपके किया था, आपके हेल्प से आरवी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग और आपके क्या हो जाएगा हेमबोल्ट स्टेट यूनिवर्सिटी। भाई आपके क्या है, RV engineering college, the Bangalore city corporation, Humboldt state university, both first and second. तो इसमें हेल्प आपके की थी आरवी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग ने और the Bangalore city corporation ने। तो आपके क्या हो जाएगा 1 एंड 2। हेम्बोल्ट स्टेट यूनिवर्सिटी जो है वो आपके रिलेटेड है किससे, एफ ओ ए एम, ठीक है, फ्रेंड्स ऑफ अकार्टामास्ट। इसने आपके किया था क्या, वाटर वेस्ट ट्रीटमेंट, ठीक है। तो 3 से रिलेटेड नहीं है, तो रिलेटेड आपके कौन है, फर्स्ट एंड सेकंड दोनों, ठीक है। नेक्स्ट अपन लास्ट क्वेश्चन पे डिस्कस करते हैं। Ozone depletion is occurring widely in the, भाई आपके कहां होता है वाइडली, ये स्ट्रेटोस्फीयर यानी कि समताप मंडल में। कहां होगा, स्ट्रेटोस्फीयर में। The depletion is particularly mark over the, आपके बी रीजन किस पे, एंटार्क्टिक पे आपके क्या किया गया, नोटिस किया गया है। तो आपके क्या है, समताप मंडल में ओजोन का अवक्षय विस्तृत रूप से होता है, लेकिन यह अवक्षय बी क्षेत्र में खासकर विशेष रूप से होता है। तो आपके किसमें समताप मंडल आ जाएगा और क्या आ जाएगा, अंटार्कटिका, यानी कि आंसर आपके बेटा हो जाएगा कौन सा, फोर्थ। कौन सा आंसर आ जाएगा इसका, फोर्थ, ठीक है। तो यहाँ आंसर जो है वो आपके हो जाएगा बेटा क्या, फोर्थ। तो ये था बेटा आपके क्या Bio-Chem का एक शानदार सा अच्छा सा आपके क्या पेपर, एनसीईआरटी बेस्ड पेपर था। एक क्वेश्चन में आपके क्या है वही इविल, तो इसको इविल क्वार्ट्रेट पढ़ना ही आपको सबको आता है, वहां आपके दे भी रखा है सामने, आपके हिंदी में इंग्लिश ही दे रखी है, बाकी आपके पेपर में कोई भी मिस्टेक नहीं, फुल्ली एनसीईआरटी बेस्ड पेपर, अच्छा पेपर। Bio-Chem के सारे पेपर आपके बहुत आपके क्या थे, Best थे, एकदम एनसीईआरटी बेसिस थे, कॉन्सेप्चुअल थे। तो Bio-Chem के हिट होने के बाद बेटा अब अपना स्टार्ट हो रहा है क्या, फिजिक्स इको, जहां केवल और केवल NEET ओरिएंटेड पेपर्स की अपन क्या करेंगे, बात करेंगे। अपने जो भी आपके क्या है, आपकी अपनी CLC के जो भी फिजिक्स एक्सपर्ट जो हैं उनको स्पेशली आपके लिए क्या कर रहे हैं, डिजाइन कर रहे हैं। तो Bio-Chem आपने बायो और केमिस्ट्री Bio-Chem के जरिए क्लियर कर लिया, फिर एक बार आप फिजिक्स को रिवाइज कर लें फिजिक्स इको से, फिर अपन करेंगे क्या, डीसीएम। तो आपके क्या है, कोई भी चाहे चैप्टर हो, टॉपिक हो, सब टॉपिक हो, एक भी लाइन बेटा आपकी अपनी CLC और आपके बॉस जो हैं वो आपकी छोटी-छोटी कमियों पर नजर रखे हुए हैं, कब क्या स्टूडेंट्स को क्या करवाना है, कैसे क्या करवाना है। तो अब सीधी सी बात है, अपनी टेस्ट सीरीज को फॉलो करें, बॉस को फॉलो करें, CLC के कॉन्टेक्ट में रहें। ओके बेटा, तो ये था आपके क्या एक Bio-Chem का लास्ट जो पेपर था इकोलॉजी, जिसमें आपने कवर किया किसको, बायोडाइवर्सिटी एंड इट्स कंजर्वेशन और एनवायरमेंटल इश्यूज को। फुल्ली एनसीईआरटी बेस्ड पेपर, बहुत अच्छा I hope आपका पेपर हुआ होगा। अगर फिर भी कोई दिक्कत रही तो आपने इसको क्या कर लिया है, कवर कर लिया है। ओके बेटा, जय जय CLC, जय जय CLC, जय CLC, Vijay CLC. Okay dear student, thank you.
Hello students, myself Rajendra Verma, team chemistry. आज आप लोगों ने आपके Bio-Chem Test series का अंतिम पेपर दे दिया है। मुझे उम्मीद ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आपके अन्य पेपर्स की भांति आज का पेपर भी बहुत अच्छा गया होगा। आज मैं आपके साथ केमिस्ट्री में आपके biomolecule polymer chemistry in everyday life chapter से जुड़े हुए इन प्रश्न को डिस्कस कर रहा हूं। <clears throat> ये क्वेश्चन आपके प्योर एनसीईआरटी बेस्ड हैं। आपको एनसीईआरटी की एक एक लाइन अच्छे से पढ़नी पड़ेगी। आपका NEET का पेपर एनसीईआरटी बेस्ड ही रहता है। आज की इस टेस्ट श्रृंखला के बाद आपकी अपनी CLC आपके लिए फिजिक्स इको टेस्ट सीरीज 18 अप्रैल से शुरू करने जा रही है। बायोलॉजी के बच्चों में न चाहते हुए भी फिजिक्स के प्रति जो एक अनजाना सा डर रहता है, वो डर आप दूर कर सकते हैं फिजिक्स इको के माध्यम से। तो आपके लिए 18 अप्रैल से शुरू होगा फिजिक्स इको। मुझे पूर्ण विश्वास है कि जिस तरह से, जिस लगन से, जिस उत्साह से, जिस भाव से, जिस सिलेक्शन की चाह से आपने Bio-Chem टेस्ट को अच्छे से दिया है, हमारी इस टेस्ट सीरीज को अच्छा सफल बनाया है, उसी तरह से आप फिजिक्स इको को भी उतने ही उत्साह से, उमंग से देंगे, ताकि आपके सपने पूरे हों, आपके माँ-बाप के सपने पूरे हों, आपके टीचर्स के सपने पूरे हों, आपके चाहने वालों के सपने पूरे हों। ठीक है, तो फिलहाल हम <clears throat> इस ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के पेपर को सॉल्व करते हैं। आपको किसी क्वेश्चन में कहीं कोई डाउट रह गया हो तो आप वो ये क्वेश्चन सॉल्यूशन देख करके दूर कर सकते हैं। तो शुरू करें। पहला क्वेश्चन आपके पास है, which of the following is a biodegradable polymer? जैव निम्नीकृत बहुलक कौन सा है, आपसे ये पूछा है। बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर मतलब ऐसे कोई भी पॉलीमर, ऐसा कोई भी कंपाउंड जो डिकंपोज हो जाए, डिग्रेड हो जाए, और डिग्रेड होने के बाद जो उसके कंपोनेंट्स हैं, डिग्रेड होने के बाद जो उसके कंपोनेंट हैं वो एनवायरमेंटल फ्रेंडली होने चाहिए। ठीक है, तो ऐसा कौन सा आपके पास यहां पर पॉलीमर है? PHBV, सेल्यूलोज। पीएचबीवी और सेल्यूलोज दोनों के दोनों कैसे हैं? बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर है, पॉलीथीन बायोडिग्रेडेबल नहीं है। तो आपके पास यहां पर जो आंसर आएगा वो आंसर कौन सा आ जाएगा बेटा? फोर्थ आंसर आ जाएगा। ठीक है, next second question, the helical structure of protein is stabilised by. Protein की जो हेलिकल स्ट्रक्चर है, हेलिक्स संरचना है, वो किसके द्वारा स्टेबिलिटी गेन करती है, स्थायी हो जाती है, वो अपने को देखना है। तो प्रोटीन की जो हेलिकल स्ट्रक्चर है उसमें कौन सा बॉन्ड होता है बेटा स्टेबल करने के लिए? हाइड्रोजन बॉन्ड होता है। ठीक है, which of the following vitamin is water soluble? Water soluble vitamin आपसे पूछा है, तो इस वाटर सॉल्यूबल में एक तो विटामिन बी होते हैं और एक होता है विटामिन सी, ये वाटर सॉल्यूबल होते हैं, विटामिन बी और विटामिन सी। बाकी जो आपके पास है केईडीए, ये कैसे होते हैं? फैट सॉल्यूबल होते हैं। और ये दोनों कैसे होते हैं? वाटर सॉल्यूबल होते हैं। तो आपको वाटर सॉल्यूबल पूछा है, विटामिन ई ए नहीं होगा, देखो ये फैट सॉल्यूबल है और ये वाटर सॉल्यूबल है। विटामिन सी, विटामिन ई यहां है, विटामिन के यहां है। बात समझ में आ रहा है? तो आपका आंसर कौन सा आ गया? Vitamin C. Fourth, in DNA complementary bases are, DNA में कॉम्प्लीमेंट्री बेस कौन से होते हैं? तो ये कॉम्प्लीमेंट्री बेस होते हैं बेटा, एडेनिन, थाइमिन, ग्वानिन और साइटोसिन, ये कॉम्प्लीमेंट्री बेस होते हैं। तो एडेनिन थाइमिन होना चाहिए, एडेनिन थाइमिन, एडेनिन थाइमिन यहां पर भी है, यहां नहीं है, यहां भी नहीं है, यहां एडेनिन थाइमिन है। और उसके बाद गवानिन साइटोसिन होना चाहिए, यहां पर गवानिन के साथ यूरेसिल है, तो ये भी आंसर नहीं आएगा। आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? फोर्थ आंसर आ जाएगा। Which, which one is used as a substitute for wool in making of commercial fiber? तो इसमें आपके पास एक ही आंसर बन रहा है, polyacrylonitrile, P A N, polyacrylonitrile commercial fibre बनाने के लिए वूल की जगह यूज किया जाता है बेटा।
एनसीईआरटी में डायरेक्ट लाइंस लिखी हुई हैं। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, आपको कुछ स्टेटमेंट, कुछ कथन दिए गए हैं, आपको चेक करना है कि इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट कौन से हैं, सही कौन से हैं। ये बहुत जरूरी है, आप क्वेश्चन को बड़े अच्छे से सही ढंग से पढ़ें, नहीं तो आंसर कुछ भी हो सकता है बेटा। तो करेक्ट स्टेटमेंट देखना है, antihistamine inhibits the action of compound histamine, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, <clears throat> ये करेक्ट है। एस्पायरिन इज एंटासिड, गलत है बेटा, ये गलत है। एस्पायरिन एंटासिड नहीं होता, एस्पायरिन एनाल्जेसिक है, एस्पायरिन एंटीपायरेटिक है। Analgesics have pain killing effect, ये भी करेक्ट है। तो इन तीन में से करेक्ट आपका फर्स्ट और थर्ड करेक्ट है, तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट आंसर आ जाएगा। Cellulose is a straight chain polysaccharide, ये तो सही है। सेलुलोज क्या है, स्ट्रेट चेन पॉलीसेकेराइड है। अब इसमें क्या प्रेजेंट होता है ये आपको बताना है। तो सेल्यूलोज जो है इसका मोनोमर क्या होता है बेटा, या कहें इसका मोनोसेकेराइड क्या होता है, ग्लूकोज। क्या होता है इसमें, ग्लूकोज, डी ग्लूकोज, ठीक है। और डी ग्लूकोज में भी कौन, beta D glucose. D glucose के साइक्लिक फॉर्म जो है अल्फा बीटा फॉर्म में एग्जिस्ट करती हैं। जो अल्फा पार्ट है वो स्टार्च में प्रेजेंट है और जो बीटा पार्ट है वो सेल्यूलोज में प्रेजेंट है। तो इसमें एक ग्लाइकोसाइड बॉन्ड होता है, बीटा वन फोर ग्लाइकोसाइड बॉन्ड इसमें प्रेजेंट होता है। तो आप देखें इसके अंदर आपके लिए कौन सा आंसर सही होगा, फोर्थ। कौन सा आंसर आ जाएगा बेटा, फोर्थ आंसर आ जाएगा। डी ग्लूकोज यूनिट और बीटा ग्लाइकोसाइड लिंकेज किसमें प्रेजेंट होते हैं, सेल्यूलोज में प्रेजेंट होते हैं। The substance which relieve anxiety, reduces mental tension, induce sleep, तो ऐसे सब्सटेंस को आप क्या कहेंगे जो चिंता दूर करते हैं, तनाव को कम करते हैं, नींद उत्पन्न करने में सहायता करते हैं। हाइपरटेंशन हो जाए, बहुत ज्यादा तनाव हो जाए, हाइपरटेंशन आ जाए, तो जो मेडिसिन देते हैं उसमें कुछ नींद प्रोड्यूस करने वाले कंपोनेंट्स भी ऐड किए जाते हैं। तो ऐसे सब्सटेंस का जो ग्रुप है, ऐसी मेडिसिन का जो ग्रुप है, उनको क्या कहा जाता है, आपसे ये पूछा है। तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, प्रशांतक, ट्रैंक्विलाइजर। <clears throat> क्या आ जाएगा, ट्रैंक्विलाइजर, प्रशांतक, ठीक है।
Nylon threads are made of, nylon के धागे किससे बने होते हैं? नाइलॉन में क्या है? नाइलॉन के अंदर आपके पास ये बॉन्ड प्रेजेंट होता है, और ये बॉन्ड कैसा बॉन्ड होता है बेटा? एमाइड बॉन्ड होता है। तो नाइलॉन में क्या प्रेजेंट होगा? पॉलीएमाइड। क्या प्रेजेंट होगा? Polyamide. Which optical rotation will be observed before hydrolysis of sucrose and after hydrolysis of sucrose? Sucrose का जब हम हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज मिलेगा, D glucose and D fructose, ये तो मिलेगा। अब यहां पर इसका जो स्पेसिफिक ऑप्टिकल रोटेशन है वो पॉजिटिव रहता है, इसका स्पेसिफिक ऑप्टिकल रोटेशन पॉजिटिव होता है, इसका स्पेसिफिक ऑप्टिकल रोटेशन कैसा होता है? नेगेटिव होता है। अब हमें ये चेक करना है, हाइड्रोलाइसिस से पहले डेक्स्ट्रो रोटेटरी है, हाइड्रोलाइसिस से पहले डेक्स्ट्रो रोटेटरी है, लेकिन जब आप इन दोनों के स्पेसिफिक ऑप्टिकल रोटेशन को ऐड करके टू से डिवाइड करेंगे तो जो एवरेज वैल्यू आएगी वो एवरेज वैल्यू क्या आएगी? नेगेटिव में आएगी। तो ये जो पूरा का पूरा मिक्सचर है वो इसके रिस्पेक्ट क्या होगा? इन्वर्जन शो करेगा। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? इन्वर्जन ऑफ सुक्रोज बोला जाता है, सुक्रोज का प्रतीपन बोला जाता है। तो लीवो रोटेटरी, ये कैसा हो जाएगा? लीवो रोटेटरी हो जाएगा। तो आंसर क्या आ गया बेटा आपके पास? फर्स्ट आंसर आ गया। Polymer obtained from the following monomers, आपके पास ये दो मोनोमर हैं, इथाइलिन ग्लाइकोल, टेरेफ्थैलिक एसिड। तो इथाइलिन ग्लाइकोल और टेरेफ्थैलिक एसिड के कॉम्बिनेशन से जो पॉलीमर बनेगा वो देखना है आपको। Polymer obtained from the following monomer is not a, आपको क्वेश्चन बड़े अच्छे से पढ़ना है, बहुलक नहीं है एक। तो इन दोनों के कॉम्बिनेशन से जो पॉलीमर बनेगा वो कोपॉलीमर होगा, सह बहुलक होगा, बिल्कुल सही है क्योंकि मोनोमर यूनिट डिफरेंट है। इन दोनों के कॉम्बिनेशन से आपको यहां पर पॉलीस्टर बनेगा, ये भी सही है। कंडेंसेशन पॉलीमर है, ये कैसा पॉलीमर होगा? इन दोनों के कॉम्बिनेशन से जो पॉलीमर बनेगा, पॉलीमर बनेगा कौन सा? टेरिलीन।
डेक्रोन। तो टेरिलीन कैसा है? कंडेंसेशन पॉलीमर। और कंडेंसेशन पॉलीमर के लिए जो मैकेनिज्म होता है उसको हम क्या कहते हैं? स्टेप ग्रोथ पॉलीमराइजेशन। और एडिशन के लिए जो मैकेनिज्म होता है वो चेन ग्रोथ पॉलीमराइजेशन होता है। तो स्टेप ग्रोथ पॉलीमर भी इसमें करेक्ट होगा। आपसे पूछा है इज नॉट ए, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा बेटा? थर्ड आंसर आ जाएगा। जो टेरिलीन है वो एक चेन ग्रोथ पॉलीमर नहीं है, श्रृंखला वृद्धि बहुलक नहीं है, क्योंकि ये कंडेंसेशन पॉलीमर है, एडिशन पॉलीमर नहीं है। तो आंसर कौन सा आया आपका? थर्ड आंसर आ गया। ठीक है, क्वेश्चन को बड़े ध्यान से पढ़ना, आपसे क्या पूछा हुआ है। Cetyl trimethyl ammonium bromide, ammonium bromide, ammonium bromide है, तो ये एक डिटर्जेंट है और इसका ये वाला जो पोर्शन है वो पॉजिटिवली चार्ज्ड है, तो हम इसको क्या कहेंगे? धनायनिक अपमार्जन कहेंगे, अपमार्जक कहेंगे, कैटायनिक डिटर्जेंट कहेंगे। Read the following statements and select incorrect statement. आपको कुछ स्टेटमेंट दिए हैं और आपको देखना है इनकरेक्ट, असत्य, इस पर आप फोकस करेंगे, इनकरेक्ट होना चाहिए। Alpha amino acids are constituents of protein, बिल्कुल सही है, ये तो करेक्ट है। Aspartic acid is an acidic amino acid, ये भी सही है, ठीक है। Glycine is optically active, optically active नहीं होता ग्लाइसिन। ग्लाइसिन कैसा होता है? ऑप्टिकली इनएक्टिव, क्योंकि ये जो मॉलिक्यूल है ये कैसा है? एकायरल मॉलिक्यूल है, इसलिए ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा। तो आपसे पूछा था इनकरेक्ट, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? थर्ड आ जाएगा बेटा। प्रोलीन कंटेन्स एनएच ग्रुप, ये करेक्ट है, ये करेक्ट है बेटा। प्रोलीन के अंदर आपके पास इस तरह का एक साइक्लिक स्ट्रक्चर होता है, तो इसमें एनएच होता है। आपके एनसीईआरटी में 20 अमीनो एसिड्स हैं, उसमें से 10 एसेंशियल अमीनो एसिड हैं और 10 नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड हैं। उन 20 अमीनो एसिड में 19 अमीनो एसिड ऐसे हैं जिनमें NH2 group होता है, उनकी ये स्ट्रक्चर होती है पर्टिकुलर बेटा।
ये पर्टिकुलर स्ट्रक्चर होती है जिसमें अल्फा पोजीशन पर NH2 group होता है। उस टेबल में जो फर्स्ट 19 है उसमें आपको आर की स्ट्रक्चर दी हुई है, लेकिन जो लास्ट 20 नंबर है प्रोलीन, वो एक्चुअल में आर नहीं है, अपने आप में कंप्लीट अमीनो एसिड होता है। कंप्लीट अमीनो एसिड है आपके पास, तो ये आपके पास प्रोलीन है और जिसमें क्या प्रेजेंट है, NH ग्रुप प्रेजेंट है, NH ग्रुप प्रेजेंट है बेटा। तो ये आपके पास एक NH ग्रुप आ गया, ठीक है, बात समझ में आ गई। तो आपसे पूछा था इनकरेक्ट, आंसर के आगे आपके पास third. Which of the following compounds is added to soap to make it antiseptic? साबुन को पूतिरोधी बनाने के लिए इसमें क्या मिलाया जाता है? बाइथायोनल। क्या मिलाया जाता है? बाइथायोनल मिलाया जाता है। तो आपके पास आंसर क्या आ गया बेटा? सेकंड, इथेनॉल नहीं मिलाते, फॉर्मिक एसिड नहीं मिलाते, इक्वेनिल नहीं मिलाते, बाइथायोनॉल मिलाया जाएगा। Which disease caused by deficiency of vitamin E? Vitamin E की कमी से कौन सा रोग होता है हमें देखना है। नाइट ब्लाइंडनेस विटामिन ए से होता है, bone deformation in children vitamin D की डेफिशिएंसी से होता है, मस्कुलर वीकनेस विटामिन ई की डेफिशिएंसी से होता है, increased blood clotting time vitamin K के कारण होता है बेटा। तो आपसे पूछा है विटामिन ई, तो आपके पास आंसर क्या आया बेटा? थर्ड आएगा, ठीक है। A unit formed by attachment of a base to position of pentose sugar is known as nucleoside. हमारे पास पेंटोज शुगर और उसके साथ एक नाइट्रोजन बेस, बेस को अगर हम अटैच करें तो जो यूनिट बनती है वो न्यूक्लियोसाइड होती है। न्यूक्लियोसाइड में फॉस्फेट यूनिट को ऐड करते हैं तो वो न्यूक्लियोटाइड बनता है। यहां आपसे क्वेश्चन पूछा गया है न्यूक्लियोसाइड से रिलेटेड, और इसके साथ यहां पर एक बेस, बेस आएगा बेटा, ये कनेक्ट होता है। तो ये कौन सा कार्बन है? C1। तो ये यूनिट कौन सी है आपके पास?
ये यूनिट कौन सी है? न्यूक्लियोसाइड यूनिट है। तो न्यूक्लियोसाइड में बेस कहां पर कनेक्ट होगा? C1 पर कनेक्ट होगा। A unit formed by attachment of a base to position of pentose sugar is known as nucleoside. तो आंसर कौन सा आ जाएगा आपके पास? फोर्थ आंसर आ जाएगा। क्लोरेमफेनिकोल इनमें से क्या है? क्या एंटी फर्टिलिटी ड्रग है? क्या प्रतिनिषेचक है? नहीं। एंटीहिस्टामाइन है? एंटीहिस्टामाइन नहीं है। डिसइंफेक्टेंट भी नहीं है। क्या है ये? एंटीबायोटिक है, प्रतिजैविक है। और प्रतिजैविक में भी कैसा? ब्रॉड स्पेक्ट्रम प्रतिजैविक है, ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है बेटा। ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक का मतलब है ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया दोनों की वाइड रेंज के लिए ये इफेक्टिव होती है। ये स्ट्रक्चर आपके पास एस्पायरिन की स्ट्रक्चर है, ठीक है, और जो एस्पायरिन की स्ट्रक्चर है इसका यूज क्या है ये पूछा है। एंटीसेप्टिक होता है क्या एस्पायरिन? एंटीसेप्टिक नहीं होता। एनाल्जेसिक होता है, बिल्कुल एनाल्जेसिक। एनाल्जेसिक में नारकोटिक नॉन नारकोटिक दोनों हैं, और ये किस तरह का है? नॉन नारकोटिक कैटेगरी में आता है। एंटीबायोटिक नहीं है, एंटासिड नहीं है, एनाल्जेसिक है। इसके अलावा इसमें और क्या प्रॉपर्टी होती है, इसका और किसमें यूज होता है? एंटीपायरेटिक प्रॉपर्टी भी, एनाल्जेसिक भी है और एंटीपायरेटिक प्रॉपर्टी भी इसमें होती है, ठीक है। एंटी ब्लड क्लोटिंग के फॉर्म में भी इसका यूज होता है। Which of the following structure represents neoprene polymer? अगर हम इसका क्या करें, पॉलीमराइजेशन करें, ये आपके पास है क्लोरोप्रीन, तो आपको यहां पर नियोप्रीन मिलेगा बेटा। अब आपको ये नियोप्रीन की स्ट्रक्चर देखनी है, इनमें से कहां पर है, तो ये स्ट्रक्चर आपको कहां दिखाई दे रही है? फोर्थ नंबर पे दिखाई दे रही है। सिंथेटिक रबर होता है, नियोप्रीन क्या है? एक सिंथेटिक रबर है।
Which of the following statement is false? असत्य कथन पर आपको ध्यान देना है। The repeat unit in natural rubber is isoprene, बिल्कुल सही है, ये तो करेक्ट है। Both starch and cellulose are polymer of glucose, बिल्कुल सही है। स्टार्च में अल्फा डी ग्लूकोज होता है और सेल्यूलोज में बीटा डी ग्लूकोज होता है। Nylon six six is a polyamide polymer, ये भी करेक्ट है। नाइलॉन सिक्स सिक्स में एमाइड बॉन्ड होता है। टेरिलीन इज ए होमोपॉलीमर, समबहुलक। टेरिलीन होमोपॉलीमर नहीं है, हेट्रोपॉलीमर है, क्योंकि टेरिलीन के दोनों मोनोमर क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं, तो होमो की जगह क्या आना चाहिए, हेट्रो आना चाहिए। तो फॉल्स स्टेटमेंट पूछा था आपसे, असत्य कथन पूछा था, तो आपका आंसर क्या आ गया, फोर्थ आंसर आ गया बेटा। Which antibiotic has a bactericidal, bactericidal effect आपको बताना है, ठीक है। तो बैक्टीरिसाइडल इफेक्ट आपको बताना है, जीवाणुनाशी इनमें से कौन सा है? सेकेंड, फोर्थ और जो फिफ्थ है ये बैक्टीरिसाइडल नहीं, बैक्टीरियोस्टैटिक इफेक्ट शो करते हैं, जीवाणु नाशी नहीं होते ही ये। तो आंसर कौन सा चला जाएगा, फर्स्ट आंसर कौन सा चला जाएगा, ऑफ्लॉक्सासिन, ठीक है। Proteins which perform the role of biological catalyst in the body are, biological catalyst कौन से होते हैं, एंजाइम। बायोलॉजिकल कैटलिस्ट कौन से होते हैं, एंजाइम होते हैं, ठीक है। Drugs that bind the receptor site and inhibits its natural function. Receptor site पर अटैच होकर के उसके नेचुरल फंक्शन, प्राकृतिक कार्य को रोकने वाले, बाधित करने वाले जो मेडिसिन्स हैं, जो ड्रग्स हैं, आप उनको क्या कहने वाले हैं? नेचुरल फंक्शन को ब्लॉक करते हैं वो क्या होंगे आपके पास, एगोनिस्ट, विरोधी। और जो मिमिक्री करते हैं वो कैसे होते हैं, एगोनिस्ट होते हैं। तो आपका इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, एंटागोनिस्ट, विरोधी, ठीक है। ये सीधे सीधे स्टेटमेंट्स हैं जो आपकी एनसीईआरटी में दिए हुए हैं बेटा। आपको भी अपने एनसीईआरटी को अच्छे से रीड करना है, अच्छे से दिमाग में उसे सेटअप करना है, क्योंकि NEET का पेपर जो है वो एनसीईआरटी बेस्ड रहता है। इसी तरह से वहां पर लाइंस को निकाल करके क्वेश्चन फ्रेम करवाए जाते हैं।
Which of the following sets form the biodegradable polymer? Biodegradable polymer आपको बताना है। आपके एनसीईआरटी में दो बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर दिए हैं, एक तो PHBV और दूसरा नाइलॉन टू नाइलॉन सिक्स, दो दिए हुए हैं। अब आपको देखना है इनमें से वहां इनके कौन सा आपको कॉम्बिनेशन दिखाई दे रहा है। पहला आपको कैसा मिलेगा? टेरिलीन, बायोडिग्रेडेबल नहीं है, ठीक है। ये ब्यूना एस बनेगा इससे, बायोडिग्रेडेबल नहीं है। ब्यूना एन बनेगा इससे, बायोडिग्रेडेबल नहीं है। ये आ जाएगा फोर्थ आंसर। कौन सा आ जाएगा? Fourth answer. इससे क्या मिलेगा आपको? नाइलॉन टू नाइलॉन सिक्स। इससे क्या मिलने वाला है? नाइलॉन टू नाइलॉन सिक्स मिलने वाला है। Which is correct in the following? आपको करेक्ट चेक करना है, सही कौन सा ये बताना है। Monosaccharides are also known as sugars. Monosaccharide को शर्करा भी कहते हैं, करेक्ट है। Polysaccharides are non sugar, polysaccharide अशर्करा है, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। Maltose and lactose are reducing sugar, ये भी करेक्ट है बेटा। तो आंसर कौन सा आ गया? All of these. Answer कौन सा आ गया बेटा? ऑल ऑफ these, उपरोक्त सभी। आपको इसमें प्रोडक्ट चेक करना है कि आपके पास इसमें प्रोडक्ट क्या हो सकता है। ब्रोमीन वाटर क्या करेगा? इसका ऑक्सीडेशन करेगा। जब आप इसका ऑक्सीडेशन करवाएंगे तो आपको क्या मिलेगा? Gluconic acid. क्या मिलने वाला है बेटा आपको? ग्लूकोनिक एसिड मिलने वाला है। अगर मैं इस ग्लूकोज का HI के साथ रिडक्शन करता हूं तो नॉर्मल हेक्सेन मिलेगा। अगर मैं इसमें कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 से इसका ऑक्सीडेशन करता हूं तो सैकेरिक एसिड मिलने वाला है, ठीक है, फ्रक्टोज नहीं बनेगा। Which of the following reagent confirm the presence of carbonyl group? Carbonyl group की प्रेजेंस को कंफर्म करने के लिए आपको कौन सा कॉम्बिनेशन you जो है देखना है। तो कार्बोनाइल ग्रुप की प्रेजेंस आप चेक कर सकते हैं। एक तो आपके एनसीईआरटी में हाइड्रोजन साइनाइड का कॉन्सेप्ट दे रखा है और एक आपके एनसीईआरटी में NH2OH का कॉन्सेप्ट दिया हुआ है, ठीक है। तो अगर आप हाइड्रोजन साइनाइड कॉन्सेप्ट को यूज करेंगे, कार्बोनाइल ग्रुप की प्रेजेंस साइनोहाइड्रिन बनेगा, कार्बोनाइल ग्रुप की प्रेजेंस बता रहा है। NH2OH के साथ क्या बनने वाला है? ऑक्सिम, कार्बोनाइल ग्रुप की प्रेजेंस बता रहा है। तो आपको इसमें से कौन सा आंसर मिल गया बेटा? यहां पर सेकंड आंसर मिल गया।
ठीक है, बात समझ में। ये बाकी क्या करेंगे, एच आई क्या कंफर्म करेगा, ये रिएक्शन क्या कंफर्म करेगी, ये कंफर्म करेगी कि ग्लूकोज में एक six membered straight carbon chain है। नॉर्मल हेक्सेन बनेगा, six membered straight carbon chain आपको मिल जाएगी। एसिटाइलेशन क्या बताएगा, ग्लूकोज में फाइव जो है OH ग्रुप है, पेंटाएसिटेट बनाता है। एच एन ओ थ्री किसको इंडिकेट करेगा, किसकी प्रेजेंस को इंडिकेट करेगा, प्राइमरी अल्कोहलिक ग्रुप की प्रेजेंस को इंडिकेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, identify correct structure of cytosine. Cytosine की हमें सही संरचना बतानी है। तो आपके पास ये इनमें यहां पर ऑक्सीजन अटैच होती है, ठीक है, यहां पर डबल बॉन्ड होगा, ठीक है। अगर मैं यहां पर एन एच टू अटैच कर देता हूं और इसकी वैलेंसी को पूरा करूं तो ये यहां से इसकी वैलेंसी पूरी हो जाएगी, तो ये बन जाएगा साइटोसिन। ये क्या बन जाएगा, साइटोसिन। अगर मैं यहां पर दोनों जगह ऑक्सीजन ऐड करके इसमें एक डिफरेंस सी एस थ्री का लगा दूं तो ये बन जाएगा आपके पास थायमिन, ये साइटोसिन है, ये थायमिन है, ये क्या है, यूरेसिल है, ठीक है। तो हमें इसमें चेक करना है साइटोसिन की स्ट्रक्चर, ये वाली स्ट्रक्चर चेक करनी है। तो ऐसा तो कुछ होता ही नहीं है, डीएनए आरएनए में ऐसा कुछ भी नहीं होता बेटा, और ऐसा भी डीएनए आरएनए में कुछ भी नहीं होता है। ये दो स्ट्रक्चर जो है डीएनए आरएनए में आपको मिल सकती हैं, ये दो तो नहीं मिलेंगी। अब आप देखें इनमें से साइटोसिन की स्ट्रक्चर आपके पास क्या है, सेकंड है। ये स्ट्रक्चर किससे मैच कर रही है, इससे, तो ये थायमिन है। ये क्या है आपके पास, थायमिन है। ये साइटोसिन है, ये आपके पास थायमिन है। बात समझ में आ गई।
High melting point and high solubility in water of amino acid can be explained by. Amino acids क्या हैं? हाईली सोल्यूबल हैं, melting point boiling point high है। इसको कैसे एक्सप्लेन करोगे? इसका मतलब ये हुआ कि जो अमीनो एसिड का जो मॉलिक्यूल है वो हाईली पोलर मॉलिक्यूल है। कैसा है? हाईली पोलर मॉलिक्यूल है। तो इसकी हाईली पोलैरिटी मॉलिक्यूल की आप कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं बेटा? ये एक अमीनो एसिड होता है, अगर मैं इसे ज्विटर आयन में कन्वर्ट कर लूं तो ये हाईली पोलर हो जाएगा। तो इस स्ट्रक्चर की वजह से ऐसा हो रहा है। ये स्ट्रक्चर आपके पास है इसके लिए high melting point and high solubility in water, तो ऐसा ज्विटर आयन स्ट्रक्चर होना चाहिए। तो आंसर क्या आ जाएगा बेटा आपके पास? थर्ड आंसर आ जाएगा। Which of the following is incorrect statement? Wrong statement पूछा है। Sucrose contains alpha one four glycoside, ये रॉन्ग है बेटा। सुक्रोज में अल्फा वन फोर ग्लाइकोसाइड नहीं होता। सुक्रोज में क्या होता है? Alpha beta one two glycoside bond होता है, वन टू ग्लाइकोसाइड बॉन्ड। तो यही रॉन्ग हो गया। Sucrose can not reduce Tollens reagent, ये बिल्कुल करेक्ट है। सुक्रोज is dextrorotatory, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। Sucrose contains glucopyranose and fructofuranose structure, ये भी करेक्ट है। तो आंसर क्या आ गया आपके पास? फर्स्ट रीजन इसमें ये प्रेजेंट होता है। Which of the following is correct match आपसे पूछा है, कौन सा मिलान सही है ये देखना है। डेटॉल, टर्पिनियोल, बाइथाइनल, ये रॉन्ग है बेटा, इनकरेक्ट है। मॉर्फिन नार्कोटिक एनाल्जेसिक, स्वापक पीड़ाहारी, ये करेक्ट मैच दिया हुआ है। टेरफेनाडीन नॉन नार्कोटिक, टर्फेनाडीन क्या होता है बेटा आपके पास? एंटी हिस्टेमाइन होता है, एंटी हिस्टेमाइन होता है, ये रॉन्ग है। सोफ्रामाइसिन एंटीबायोटिक नहीं, एंटीसेप्टिक होती है। तो आंसर क्या आएगा बेटा आपके पास? सेकंड आंसर आ जाएगा। Antiseptic and disinfectant either kill or prevent growth of microorganism. Identify which of the following statement is not true. आपसे not true पूछा है बेटा, सत्य नहीं है, ये बहुत जरूरी है, आप स्टेटमेंट ढंग से पढ़ें।
0.2% solution of phenol is antiseptic while 1% solution of phenol is disinfectant, ये करेक्ट है। Antiseptic is not harmful for living tissue, ये भी करेक्ट है। 2 to 3% solution of iodine in alcohol water mixture is tincture of iodine, ये भी करेक्ट है। Dilute aqueous solution of boric acid is a weak disinfectant. Weak disinfectant नहीं होता है, वीक एंटीसेप्टिक होता है, वीक एंटीसेप्टिक होता है। Not true पूछा है आपसे, तो आंसर क्या आ जाएगा? फोर्थ आ जाएगा। बात समझ में? आप एनसीईआरटी की लाइन पढ़ेंगे, यहां पर डिसइंफेक्टेंट वर्ड नहीं दिया हुआ है, एंटीसेप्टिक वर्ड दिया हुआ है। आइडेंटिफाई कंडेंसेशन पॉलीमर, संघनन बहुलक आपको चेक करना है। कंडेंसेशन पॉलीमर आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा? ये नाइलॉन 6 कंडेंसेशन पॉलीमर। बाकी तीनों क्या है आपके पास? एडिशन पॉलीमर है। बाकी तीनों क्या है? एडिशन पॉलीमर है बेटा। Polymer which contains strong intermolecular attraction force, strong intermolecular attraction force कहां पर जाएगा? नाइलॉन 6 6 में जाएगा। क्यों जाएगा? क्योंकि नाइलॉन 6 6 में आपके पास क्या बनेगा? एच बॉन्ड, हाइड्रोजन बॉन्ड बनेगा, ठीक है। एंटीसेप्टिक क्लोरोजाइलिनॉल, क्लोरोजाइलिनॉल आपको क्या मिल रहा है? क्लोरोजाइलिनॉल, ये होता है बेटा क्लोरोजाइलिनॉल। इसकी नंबरिंग कर लें, 1 2 3 4 5 6, 4 क्लोरो होना चाहिए, 3 5 डाईमिथाइल होना चाहिए, 4 chloro 3 5 dimethyl. What will be the hydrolysis product of maltose? Maltose का जब आप हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो आपको ये पता होना चाहिए माल्टोज एक डाइसेकेराइड है और इसकी जो मोनोसेकेराइड यूनिट क्या होती है? अल्फा डी ग्लूकोज। कौन सी होती है? अल्फा डी ग्लूकोज होती है। तो दोनों ही अल्फा डी ग्लूकोज होने चाहिए, अल्फा डी ग्लूकोज, ठीक है। यहां भी अल्फा डी ग्लूकोज है, यहां भी अल्फा डी ग्लूकोज, दोनों जगह अल्फा डी ग्लूकोज होना चाहिए। The presence or absence of hydroxy group on which carbon atom of sugar differentiate RNA and DNA.
ये C1 है, ये C2 है, ये C1 है, ये C2 है। तो डिफरेंस कहां पर डेवलप हो रहा है? C2 carbon पर। कौन से कार्बन पर डिफरेंस डेवलप हो रहा है बेटा? C2 carbon पर, ठीक है। Phenol reacts with which of the following to form the thermosetting polymer bakelite. Bakelite बनाने के लिए आपके पास क्या क्या कंपाउंड होनी चाहिए? फिनोल के साथ क्या होना चाहिए? फॉर्मेल्डिहाइड। क्या होना चाहिए? फॉर्मेल्डिहाइड होना चाहिए। और फॉर्मेल्डिहाइड आपके पास कौन सा है? थर्मोसेटिंग पॉलीमर होता है ये। Glucose on prolonged heating with HI. HI के साथ जब आप ग्लूकोज की रिएक्शन करवाएंगे तो आपको क्या मिलेगा? Normal hexane. क्या मिलेगा बेटा आपको? Normal hexane. आपके पास आंसर क्या आ गया? फोर्थ नॉर्मल हेक्सेन आपके पास आंसर आ गया। The anomers of glucose alpha and beta form are differ in the stereochemistry of which at which carbon. Glucose में अल्फा बीटा फॉर्म होते हैं, ठीक है। ग्लूकोज में अल्फा और बीटा फॉर्म कौन से कार्बन पर डिफरेंस क्रिएट करते हैं? C1 पर। और फ्रक्टोज में कहां डिफरेंस क्रिएट करते हैं? C2 पर। तो ग्लूकोज में कहां आएगा ये? C1 carbon पर डिफरेंस क्रिएट होता है बेटा। तो ये C1 carbon ही अल्फा और बीटा में डिफरेंस क्रिएट करता है ग्लूकोज के केस में। फ्रक्टोज के केस में कहां जाता है? C2। In amino acids more number of amino groups than the carboxylic acid. अगर आपके पास NH2 group के नंबर ज्यादा हैं और COOH group के नंबर कम हैं तो नो डाउट वो कैसा हो जाएगा? बेसिक अमीनो एसिड हो जाएगा। कौन सा कैसा हो जाएगा बेटा? बेसिक अमीनो एसिड बन जाएगा। Which amino acids are called non essential? Non essential amino acid आप किनको कहेंगे? क्या आपको चेक करना है इसमें देखें आप। Those which have more NH2 groups than the COOH, those which have equal number of NH2 groups and COOH, those which can be synthesized in body. Essential वो है, एसेंशियल अमीनो एसिड क्या होते हैं? एसेंशियल अमीनो एसिड वो हैं जो हमारी बॉडी में सिंथेसाइज्ड नहीं होते हैं, इसलिए हमारे डाइट में वो उनका प्रेजेंट होना जरूरी होता है। और नॉन एसेंशियल वो है जो हमारी बॉडी में डेवलप हो जाते हैं। आपसे पूछा है नॉन एसेंशियल अनावश्यक, वो जिनका निर्माण शरीर में हो सकता है, those which can be synthesized in the body, ठीक है।
In zwitterionic form amino acid show, zwitterion form में अमीनो एसिड कैसा होगा ये जरा देख लेते हैं हम। ज्विटर आयन फॉर्म ये है बेटा, तो ये पार्ट आपके पास कैसा हो गया, एसिडिक, और ये पार्ट आपके पास कैसा हो गया, बेसिक। तो एसिडिक और बेसिक दोनों, only acidic only basic, amphoteric. कौन सा आ जाएगा, एम्फोटेरिक, उभयधर्मी। रीजन समझ में आ रहा है, ये एसिडिक पार्ट और ये बेसिक पार्ट है। Which of the following is radical initiator in addition polymerization? Addition योगात्मक बहुलकीकरण में इनिशिएटर मूलक प्रारंभक कौन होंगे? परऑक्साइड्स होते हैं बेटा। क्या होते हैं? परऑक्साइड्स। या अवेलेबल नहीं हो तो हम स्मॉल अमाउंट ऑक्सीजन की भी ऐड कर सकते हैं। तो benzoyl peroxide, acetyl peroxide, tertiary but all of these. कौन सा आंसर आ जाएगा बेटा? ऑल ऑफ these आ जाएगा। ठीक है, बेंजोइल पेरोक्साइड ये होता है, ये बेंजोइल पेरोक्साइड है, ये एसिटाइल पेरोक्साइड है और टर्सरी ब्यूटाइल पेरोक्साइड, ये टर्सरी ब्यूटाइल पेरोक्साइड है। ठीक बेटा, समझ में आ गई बात? Identify monomer of the following polymer. अब इससे आपको मोनोमर चाहिए, तो एक तो आ जाएगा NH2 CH2 whole 6 NH2, और इसके साइड में क्या आएगा बेटा, HO CO CH2 whole 4 COOH, ये दो यूनिट हैं। तो हेक्सेन वन सिक्स डाई अमाइन, ये रहा hexane one six di amine. Hexane dioic acid, ये रहा हेक्सेन डाइओइक एसिड। ठीक है, hexane one six di amine, one two three four five six. बात समझ में आ रही है? Which one is correct for the given dipeptide? ये बेटा आपके पास कहां से बना होगा जरा देख लेते हैं। एक तो ये आया है, ये है ग्लाइसिन, और इसके साथ में क्या आ रहा है ये भी देख लेते हैं बेटा हम।
ये आ रहा है एलेनिन। तो ग्लाइसिन और एलेनिन है आपके पास। लेफ्ट साइड में ग्लाइसिन है तो ग्लाइसिन आएगा, राइट साइड में एलेनिन है तो राइट साइड में एलेनिन आएगा। आप एलेनिन ग्लाइसिन नहीं लिख सकते हैं, एलेनिन ग्लाइसिन नहीं, इसी ऑर्डर को आपको फॉलो करना होगा, इसी ऑर्डर को आपको फॉलो करना होगा, ये बात समझनी है। Which among the following is tranquilizer? Tranquilizer इसमें से कौन सा है? सिमेटिडिन नहीं हो सकता, सिमेटिडिन एंटासिड होता है। टरफेनाडीन, टरफेनाडीन नहीं हो सकता, एंटीहिस्टामाइन होता है। इक्वेनिल आ जाएगा। ट्रैंक्विलाइजर कौन सा है? इक्वेनिल है। प्रोन्टोसिल क्या है? प्रोन्टोसिल क्या है? एंटीबायोटिक है, प्रतिजैविक है, तो ये भी आंसर नहीं आएगा। आंसर क्या आ गया बेटा आपका? Equanil. Which one is addition heteropolymer? Addition भी होना चाहिए, हेट्रो भी होना चाहिए। तो टेरिलीन तो एडिशन नहीं है इसलिए कैंसिल हो गया। पीएचबीवी एडिशन नहीं है इसलिए कैंसिल हो गया। अब इन दोनों की बात करें, हेट्रो वर्ड दिया हुआ है, इसका मतलब मोनोमर यूनिट क्या होना चाहिए? डिफरेंट होना चाहिए। मोनोमर यूनिट क्या होना चाहिए? डिफरेंट होना चाहिए। तो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? Buna S. The coagulation of protein of egg white on boiling of egg is called denaturation of protein, change in primary structure, ये wrong हो जाएगा। Chemical messenger, drug target, तो आपके पास आंसर क्या आ गया? First, denaturation of protein. इसमें प्राइमरी स्ट्रक्चर चेंज नहीं होती, सेकेंडरी टर्सरी स्ट्रक्चर ब्रेक हो जाती है। Which are responsible for maintaining the level of glucose in blood? Blood में ग्लूकोज के लेवल को मेंटेन करने के लिए आपके पास इनमें से कौन से हार्मोन्स हैं जो आपको यूज करने पड़ेंगे? हार्मोन्स आपके एनसीईआरटी में चैप्टर के लास्ट में दिए हुए हैं, आपको वो अच्छे से पूरे पैराग्राफ को पढ़ना है बेटा। तो ब्लड में ग्लूकोज के लेवल को मेंटेन करने के लिए आपको क्या चाहिए? ओनली इंसुलिन नहीं, ओनली ग्लू-, ग्लूकागोन नहीं, बोथ। आंसर क्या आ जाएगा? थर्ड आ जाएगा, इंसुलिन और ग्लूकागोन दोनों की हमें जरूरत पड़ती है। Which of the following is a branched polymer पूछा आपसे, शाखित बहुलक, high density polymer, linear polymer है, पॉलिस्टर लीनियर है, नाइलॉन 6 है, एमाइलोपेक्टिन। कौन सा आ जाएगा आपके पास? एमाइलोपेक्टिन। एमाइलोपेक्टिन स्टार्च का एक कंपोनेंट है जिसमें एमाइलोज लीनियर होता है, एमाइलोपेक्टिन ब्रांच्ड होता है, ठीक है।
Which of the following, which of the following is used for non-stick surface coated utensil? न चिपकने वाली सतह से लेपित बर्तनों में उपयोग किया जाता है, इनमें से कौन सा? पॉलीटेट्राफ्लोरोइथीन, पॉलीटेट्राफ्लोरोइथीन का उपयोग किया जाता है। ठीक है बेटा। In addition polymer, monomer, addition polymer के लिए मोनोमर कैसा होना चाहिए? अनसेचुरेटेड होना चाहिए। कैसा होना चाहिए बेटा? अनसेचुरेटेड होना चाहिए। और अनसेचुरेटेड कौन सा है? फोर्थ आपके पास अनसेचुरेटेड है। Which of the following is not a polymer? निम्नलिखित में से कौन सा एक बहुलक नहीं है? नियोप्रीन एक पॉलीमर है, ब्यूना एन एक पॉलीमर है, नाइलॉन सिक्स एक पॉलीमर है, क्लोरोप्रीन। क्लोरोप्रीन मोनोमर होता है, पॉलीमर नहीं होता। क्लोरोप्रीन से नियोप्रीन बनता है, नियोप्रीन क्या होता है बेटा? एक पॉलीमर होता है। Detergents are prepared by the action of H2SO4 on which of the following? इनमें से ऐसा कौन सा है जिसकी क्रिया, जिसकी रिएक्शन H2SO4 से करवाओगे और डिटर्जेंट आपको मिलेगा? देखो बेटा ध्यान से, कौन सा आंसर आएगा? लॉरिल अल्कोहल आ जाएगा। ठीक। Which of the following will not act as an antacid? प्रति अम्ल का कार्य नहीं करता है, ऐसा कौन सा है? सोडियम बाइकार्बोनेट एंटासिड होता है, magnesium hydroxide, milk of magnesia antacid का काम करता है, रेनिटिडीन एंटासिड है, हिस्टेमाइन, हिस्टेमाइन एंटासिड नहीं है, ध्यान रखेंगे आप। हिस्टामाइन केमिकल मैसेंजर है जिसके थ्रू बॉडी में मैसेज डिलीवर होता है कि अपने स्टमक में एसिड की जरूरत है और फिर वो एसिड रिलीज होता है। तो हिस्टेमाइन एंटासिड नहीं है, ध्यान रखेंगे आप। The artificial sweetener that contains chlorine, आपको ऐसे कृत्रिम मधुरक को देखना है जिसमें क्लोरीन होता है। तो एस्पार्टेम, सेकेरिन, एलिटेम, शुक्रलोज। तो आंसर क्या आ जाएगा बेटा आपके पास? शुक्रलोज। ठीक है, तीन क्लोरीन होते हैं इसके पास। कितने क्लोरीन होते हैं? तीन क्लोरीन होते हैं बेटा। In hair conditioner the detergent used, hair conditioner में कौन सा डिटर्जेंट यूज होता है? कैटायनिक। कौन सा होता है? कैटायनिक। तो आपको देखना है इनमें से कैटायनिक कौन सा है। सेकंड, कॉस्टली होते हैं काफी।
Which of the following is correct statement? कौन सा कथन सत्य है? करेक्ट पूछा बेटा, सही पूछा आपसे। Starch is a polymer of alpha glucose, बिल्कुल सही है। Amylose is a component of cellulose. Proteins have only one type of amino acid, protein में एक ही टाइप के अमीनो एसिड थोड़ा होते हैं, डिफरेंट टाइप के अमीनो एसिड्स होते हैं। Amylose is insoluble in water, amylose जल में एविले रहता है, एमाइलोज जल में एविले नहीं रहता है बेटा। तो आंसर क्या आ गया आपके पास? फर्स्ट, ठीक है। Which of the following is incorrect statement, कौन सा कथन असत्य है? Four chiral carbon atoms in alpha D fructofuranose, alpha D fructofuranose की अगर अपन बात करेंगे, वन टू थ्री फोर, इनकरेक्ट देना आपको। एट ओ एच ग्रुप्स, ये करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। एट ओ एच ग्रुप्स होते हैं सुक्रोज की स्ट्रक्चर में। Four chiral atoms are present in alpha D, one two three four five, तो आपके पास आंसर क्या आ जाए, क्योंकि इसमें फाइव कायरल होते हैं और यहां क्या लिखा है, फोर कायरल लिखा हुआ है। लैक्टोज is disaccharide, ये करेक्ट है, तो इनकरेक्ट पूछा था, आपके पास आंसर क्या आ जाएगा बेटा, थर्ड आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको आपके डाउट्स के आंसर मिल गए होंगे बेटा। इस Bio-Chem टेस्ट सीरीज के बाद आप लोगों के लिए जो है इको फिजिक्स स्टार्ट हो रही है, फिर उसके बाद डेली का मेजर टेस्ट स्टार्ट होगा, फिर उसके बाद दंगल स्टार्ट होगा। तो अगर आपके कोई फ्रेंड जो अब तक Bio-Chem टेस्ट से नहीं जुड़ पाए थे, NEET की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो मैं आपके माध्यम से उनको ये कहना चाहूंगा कि उन लोगों को CLC संस्था के द्वारा जो आने वाले टेस्ट हैं वो ज्वाइन करने चाहिए, ठीक है। एक नॉमिनल सी फीस जरूरी होती है। ऑफलाइन के लिए आपको जो है ये फीस पांच हजार रुपये पे करनी पड़ती है, ऑनलाइन के लिए तीन हजार रुपये पे करनी पड़ती है। ऑफलाइन में आपको छह बुक्स का एक सेट मिलता है और आपको इसके अंदर जितने भी अब इसके बाद जो टेस्ट होंगे वो सारे टेस्ट प्रोवाइड करवाए जाएंगे। आप अपने फ्रेंड्स को जरूर बोलें और आप लोग भी उमंग और उत्साह के साथ आने वाले टेस्ट सीरीज के अंदर जुड़े रहें, लगे रहें, तब तक लगे रहें जब तक आपको सफलता प्राप्त नहीं हो जाती। जय CLC, जय जय CLC.